तो एक कुछ तस्वीरें आप देख पा रहे थे, देश के प्रधानमंत्री जापान, माफ़ कीजिए, रशिया गए हुए हैं और वहाँ पे अगर आप देखेंगे वहाँ से बहुत ही शानदार तस्वीरें आ रही हैं पिछले एक दिन से। तो खैर हम आपके सामने फिर हाजिर हैं, अगले ढाई घंटे आपके साथ बने रहेंगे। मेरे सहयोगी सृष्टि और अभिषेक मेरे साथ रहेंगे, मेहमानों को अपने साथ जोड़ लेंगे और कोशिश करेंगे कि जो मार्केट का भले डल माहौल क्यों ना हो, भले स्पेसिफिक थेमेटिक माहौल क्यों ना हो, उस माहौल के अंदर जो भी फाइन ट्यून वाली चीज़ें हैं सब के सब हम आपके सामने रखें। इसी कड़ी के अंदर सबसे पहले हम आपको विंडोज़ दिखाते हैं। उस विंडोज़ के अंदर आप मोटा मोटी ये चेक कर लेते हैं कि तीन चार अहम चीज़ें कौन कौन सी हैं जिसको ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। इसके अलावा खैर पूरा सिनेरियो तो होगा आपके सामने, stocks and news, broking houses के रिपोर्ट्स, साथ ही साथ कोई भी ब्रोकिंग हाउसेस के रिपोर्ट्स के साथ से जुड़ा हुआ शेयर्स, ब्रेकआउट शेयर्स, ये सब कुछ होंगे। लेकिन पहले चार विंडो जरा समझ लीजिए। नैस्डैक, एस एंड पी रिकॉर्ड स्तरों पर है। आपको पता है ग्लोबल मार्केट्स हमारी पिछले दो महीने से काफ़ी हेल्प कर रहा है। बाजार में चर्चा यह है कि ग्लोबल मार्केट्स और तेज़ हो सकते हैं, यानी कि इंडियन मार्केट के वजह से एक और पॉइंट रहेगा और तेज़ होने का। गिफ्ट Nifty 480 के आसपास चल रहा है इस समय। मैनकाइंड फार्मा डिलीवरी में आज ब्लॉक डील्स हो सकती है। हमेशा से आपको नोटिस करवाते आए हैं कि जब भी मार्केट ऑल टाइम हाई पे होगा या लो पे होगा क्वांटम बढ़ जाएगा। तीसरा, एफ एंड ओ ट्रेडिंग होगी मुश्किल। 20 से 30 लाख का लॉट साइज करने की बातचीत चल रही है। अभी ये करीब 5 लाख का है मिनिमम साइज, और ये इसको बढ़ाकर अगर 20 लाख कर देते हैं, इनकी 4 टाइम्स महंगा कर देंगे। क्या ये सेबी की पहल हो सकती है? इस पे हमने क्वेश्चन मार्क इसलिए डाला है। आपको पता है कई राउंड्स की बैठक चल रही है कि वायदा के अंदर 400 गुना तक का जो वॉल्यूम आ गया इसको हैंडल कैसे करें, इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। बंसल वायर एमक्योर्स की प्रीमियम पर लिस्टिंग आज हो सकती है, दोनों का लिस्टिंग गेन आपको मिलेगा और इसी चैनल पे आपको दोनों के बारे में पहले गाइड भी कर दिया गया था। आगे बढ़े तो ये चार अहम ट्रिगर हैं। अब सृष्टि कार्यक्रम को आगे लेकर चल रही हैं और जरा ये समझ लेते हैं कि ग्लोबल मार्केट वगैरह कैसे हैं और ये सब चीज़ें क्या हैं।
जी हाँ, तो इन सभी पर रहेगी नज़र और साथ ही आईटी कंपनीज पे भी फोकस बनाएंगे क्योंकि अब जो है नतीजों का आगाज होने जा रहा है। हालांकि कल से नतीजे जो हैं वो आना चालू हो जाएंगे, पर आज देखते हैं किस तरीके का एक्शन होता है। गिफ्ट Nifty से कुछ ज़्यादा संकेत फिलहाल नहीं मिल रहे हैं, लगभग सपाट शुरुआत की तैयारी है। पर अभिषेक, इस बीच ग्लोबल बाजारों का क्या हाल है? वहां की तेजी रुकने का नाम नहीं ले रही। एसएनपी और साथ ही नैस्डैक क्या शानदार तेजी दिखा रहे हैं, उसके बारे में अपडेट्स दीजिए। और साथ ही क्रूड की चाल में क्या बदलाव हुए हैं, कुछ बदलाव हुए हैं या वही गिरावट का दौर जारी है?
सिस्टर गुड मॉर्निंग देखिए अगर S N P five hundred और नेस्डेक को देखेंगे तो चूंकि रिकॉर्ड हाई सब पर चल ही रहे हैं तो अब थोड़ा भी ऊपर बढ़ेंगे तो नया रिकॉर्ड हाई बनेंगे, अब वो तो दिख ही रहा है। एनवीडिया के शेयर में तेजी फिर से होने लगी है, ढाई परसेंट कल एनवीडिया का शेयर चढ़ा तो नेस्डेक में हमने देखा कि रिकॉर्ड स्तर पर बंद हुआ है और एस एन पी 500 की भी तस्वीर कुछ वही थी, लेकिन डाउ जोन्स ऊपरी स्तर से 200 अंक फिसलकर लाल निशान में बंद हुआ। हालांकि ये मार्केट में किस तरह कारोबार हुआ ऊपर या नीचे, इससे कहीं ज्यादा crucial Fed chairman Jerome Powell का स्टेटमेंट था जो लेकर आया है ब्याज दरों को लेकर, महंगाई को लेकर। उन्होंने कहा कि ज्यादा समय तक ब्याज दरें ऊपरी स्तरों पर बनाए रखने में भी खतरा है और कहीं ना कहीं इससे जो आर्थिक गतिविधियां हैं, जो इकोनॉमी की जो ग्रोथ है उस पर यह असर डालेगा। और उन्होंने ये कहा कि दरों में कटौती में अगर देरी होती है तो रोजगार में भी कमी आएगी, तो इसको कैसे रीड किया जाए, सवाल यह है। क्या आ, फेड मूड बना चुका है रेट कट करने को लेकर? इसको लेकर अब देखते हैं कि आगे क्या स्टेटमेंट आते हैं, किस तरह के कदम उठाते हैं और सितंबर की जो फेड की जो मीटिंग है उसमें क्या फैसले लिए जाते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये सेंस मिल रहा है बाजारों को कि एक रेट कट आने की तैयारी अब हो रही है। अगर हम वहां पर कुछ अगर आंकड़ों की बात करें तो गुरुवार को महंगाई के आंकड़े आएंगे, यानी कि कल, और नतीजों पर भी नजर रहेगी। पेप्सिको और डेल्टा एयरलाइंस के नतीजे भी कल आएंगे, तो कल ये फोकस में रहेंगे। लेकिन आपने बात की कच्चे तेल की, कच्चे तेल की बात करें अगर सृष्टि तो बहुत ज़्यादा कोई ऐसा चेंजेस नहीं है, हमारे एक रेंज में आ गया, हम 80 से पिचासी को मान के चल रहे हैं कि नियर टर्म में ये रेंज हमारे लिए ठीक है और उस कंफर्ट रेंज के अंदर है। करीब करीब पिचासी डॉलर के आसपास का भाव है। हालांकि अगर आप डॉलर इंडेक्स को देखेंगे तो ये अभी भी 105 के आसपास है, बहुत ज़्यादा बदलाव वहां पर भी नहीं है। सोने की बात करें, सोने में भी ऑलमोस्ट देखेंगे कल वाले जो लेवल थे वो लेवल आज भी आपको दिखेंगे। और यूएस की जो टेन ईयर बॉन्ड यील्ड है चार दशमलव दो थी, वो चार दशमलव तीन के आसपास है, तो बहुत ज़्यादा बदलाव वहां से नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप एशियाई बाजारों को अगर देखेंगे तो एशियाई बाजारों में गिफ्ट Nifty तो सुस्त है, बिल्कुल सपाट कारोबार कर रहा है। लेकिन बाकी जो बाजार हैं, जापान के बाजार, हांगकांग के बाजार, यहाँ पर आपको बढ़त के साथ कारोबार होता हुआ दिखेगा। चीन के जो बाजार हैं वो हम देख रहे हैं कि कमज़ोर हैं, तो ओवरऑल मिक्स्ड है, लेकिन सेंस जो यूएस से आ रहा है वो थोड़ा थोड़ा पॉजिटिव आ रहा है। देखते हैं कि इसको हमारे बाजार किस तरह से लेते हैं। हालांकि गिफ्ट Nifty में सपाट कारोबार है। कल की हमने रिकॉर्ड क्लोजिंग भी देखी है और कल नया रिकॉर्ड बनते हुए भी हमने देखा है बाजार में, तो ये चीज़ भी ध्यान में ज़रूर रखनी चाहिए। इस पर हम चर्चा भी करेंगे। एफ आई आईज की देखिए लगातार बाइंग हो रही है, कैश मार्केट में तो पांच सत्र से लगातार खरीद रहे हैं।
वायदा में उनकी पोजीशनिंग किस तरह की है, इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले डिम्पी के से, आ, ये समझते हैं, डिम्पी, ये सेबी ने एक एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया था पिछले महीने और वायदा में जो वॉल्यूम का जो बबल बन रहा है, कहीं ना कहीं उससे रिटेल निवेशकों को सेफगार्ड करने के लिए, सुरक्षा देने के लिए सेबी की एक्सपर्ट कमेटी ने कुछ सुझाव दिए हैं। हालांकि इस पर अंतिम फैसला नहीं हुआ है। जो आप वॉल्यूम की बात कर रहे थे कि ये वॉल्यूम बढ़ रहा है और लॉट साइज को चार गुना पांच गुना बढ़ा दिया जाएगा, ऑप्शंस के जो स्ट्राइक प्राइसेस हैं उसको भी लिमिट करने की बातचीत कर रही है ताकि स्पेकुलेशंस थोड़े से कम हो और रिटेल निवेशकों को सुरक्षा दिया दिया जाए। किस तरह से आप देख रहे हैं इस कदम को?
देखिए, ये बात सच है कि देश के लिए एफ एंड ओ को होना बहुत ज़रूरी है और यही पहल पहले सेबी और एक्सचेंजेस ने की थी। मैं आज से आपको ना थोड़ा पंद्रह साल पीछे लेके जाऊंगा और थोड़ा मैं समय भी लूँगा इस बात को बताने के लिए। और देखिए, हम सबसे पहले कंसर्न जताने वाले लोगों में से हैं। मेरे को नहीं पता कि दूसरे चैनल्स का क्या टेक है क्या नहीं है, लेकिन we are the first one जिसको ये बात अच्छे से हमने ज़ोर से बताई कि भाई आप इस चीज़ का ध्यान रखो। एक्सचेंजेस से बोला कि रिटेल के लिए ये वॉलेटिलिटी मैनेज करना बहुत मुश्किल है। आप बीस रुपए की ऑप्शंस दो सौ रुपए की हो जाती हैं, चार हज़ार परसेंट का राइज होता है सिंगल डे में, अगले दिन दो हज़ार परसेंट का फॉल हो जाता है सेम ऑप्शंस के अंदर। तो ये ऑप्शंस के अंदर जो स्पेकुलेशन का मूड आया है, यही एक हमारी कंसर्न थी। और मैं थैंक यू भी करना चाहूँगा इस मामले में सेबी का कि उन्हें इसका कॉग्निजेंस लिया, इसको गंभीरता से देखा, एक पैनल बना, सुझाव दिए, सात सुझावों की बात सामने आई है और भी हो सकते हैं, बट दो सुझाव मोटे तौर पर निकल के आए हैं जिसको लेकर सेबी एक अंतिम फैसला यानी कि लास्ट फैसला बाद में, फाइनल फैसला बाद में लेगी। ये दो चीज़ों का सूचक है। पहला, भारतीय बाजारों के अंदर एफ एंड ओ का जो रुझान है वो बहुत तेज़ी से बदला है, खासकर ऑप्शंस ट्रेडिंग को लेकर। दूसरा पॉइंट, सेबी क्यों करना चाहता है? देखिए, स्मॉल टिकट साइज के जो ट्रेडर्स हैं ना, वो इस वॉलेटिलिटी को झेल नहीं सकते। आप कैसे बीस रुपए की ऑप्शंस के ट्रेड को दो सौ का कर दोगे? आप तो कर दोगे, लेकिन रिटेल नहीं कर पाएगा। रिटेल से खरीदा नहीं जाएगा। दो सौ वाली चीज़ बीस रुपये सिंगल डे हो जाती है, उससे दर्द झेला नहीं जा सकता कि कैसे एक एक्सचेंज ऐसी है जहाँ पे कोई फिल्टर्स नहीं है, कोई चेकिंग नहीं है, कोई रोकने वाला नहीं, कोई बताने वाला नहीं है कि भाई ये दो सौ रुपये की चीज़ बीस रुपये की क्यों होगी या दो रुपये की क्यों हो गई है। एक ही दिन में दो सौ परसेंट तक का, पाँच पाँच सौ, हज़ार हज़ार परसेंट तक का ये फॉल और डिप क्यों आता है। सेबी ने थोड़ा इसका निरीक्षण किया, वॉल्यूम बढ़ रहा है काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस के अंदर और उसकी अपनी वजह है। मैं अगर बोलने पाऊंगा तो फिर एक यूनिवर्सिटी का लेक्चर हो जाएगा। मोटा मोटी मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि सेबी इस चीज़ को कंट्रोल करना चाहती है। कंट्रोल कैसे करे?
पहले एक ज़माने में सुझाव ये चल रहा था कि इनकम टैक्स को जोड़ दिया जाए इसके साथ में, जिसका 10 लाख से ज़्यादा का वाइट का आईटीआर यानी कि इनकम टैक्स जाता है, उसी को ही अलाउ किया जाएगा कि सिर्फ एफ एंड ओ में ट्रेड करो आप। इसको लेकर फिर कई जगह वाद विवाद आए कि नहीं, इससे तो वॉल्यूम काफ़ी हद तक श्रिंक हो जाएगा। फिर बोला कोई और तरीका ढूंढ के लाते हैं जिससे कि हमने स्मॉल टिकट वालों को एंट्री ना कर दे, एंट्री ना करने दें। फिर ये बोला कि उनकी स्क्रूटनी करो कि जहां पर भी एक करोड़ से ज़्यादा का टर्नओवर हो रहा है उनसे उनकी बैलेंस शीट मंगवाओ और ये पूछो कि आपकी इतनी हिम्मत कैसे हुई, आपने एक करोड़ से ऊपर के टर्नओवर कैसे मार रहे हो। वो भी काफ़ी हद तक एक्सचेंजेस ने किया क्योंकि वो डाटा इनकम टैक्स अथॉरिटी के साथ क्लब कर दिया। अब आप जो भी एफ एंड ओ में काम करते हो ऑलरेडी आपकी इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ को पता है कि आप क्या काम और कितने वॉल्यूम के साथ काम कर रहे हो, इसलिए स्क्रूटनी काफ़ी सारे लोगों की बढ़ी। लेकिन ये भी उतना कारगर नहीं हुआ क्योंकि 400 गुना वॉल्यूम बढ़ा। तो उसके बाद सेबी ने अब ये सोचा है कि भाई एक काम करते हैं, रिटेल को रोकने के लिए इनके लॉट साइज बढ़ा देते हैं। ये मिनिमम लॉट साइज जो पाँच लाख रुपए का है, इसको हम चार गुना या पांच गुना कर देते हैं, रिटेलर आएगा ही नहीं। किसके पास है बीस लाख रुपया एक लॉट देने का? कौन देगा बीस लाख रुपया एक लॉट का? तो रिटेल नहीं आएगा। रिटेल का टिकट साइज बीस लाख रुपए से ऊपर का नहीं होगा, एक लॉट लेते ही वो गुम हो जाएगा। अभी क्या है, पाँच लाख का टिकट साइज है, चार लॉट ले लेता है और वो खर-, खराब करता है अपने पैसे। तो पहला एक्सचेंजेस का ये तरीका है कि भाई टिकट साइज बढ़ा दो, ये जो पाँच लाख का मिनिमम है इसको हम बीस लाख रुपए का कर देते हैं, तो आप, आपका रिटेलर नहीं आएगा। दूसरा पॉइंट जो सेबी कर सकता है वो है कि ऑप्शंस का ट्रेड। देखिए मैंने कई बार अपनी, अपनी अभी दिल की दुविधा बताई, मैं डेरिवेटिव्स को सोलह साल से ट्रैक कर रहा हूँ, मैंने तो तीन हज़ार वाली Nifty को भी एफ एंड ओ के अंदर ट्रेड होते हुए देखा, मैंने खुद भी किया है, एक टाइम पे मैं डीलर भी था, तो मैं वो समझ सकता हूँ। अब एक्सचेंजेस ये कहते हैं कि जो ऑप्शंस का ट्रेड है ना, उसको भी आप हफ्ते में एक ही ऑप्शंस लाओ और एक ही एक्सचेंज में एक ही ऑप्शन दो, ना आप वीकली अलग करो, ना आप बैंक Nifty के वीकली अलग करो, ना आप फिन Nifty अलग करो, एक ऑप्शन ला दो बस, और वो भी एक्सपायरी के वीकली बेसिस पर आपको जो भी करना है वन करो। तीसरा सुझाव जो एक्सचेंजेस के पास आ रहा है वो ये आ रहा है कि भाई एक काम और कर सकते हैं, हम ना स्ट्राइक कम नीचे कर देते हैं। मान लो अभी आपकी स्ट्राइक है खुली हुई है, दस स्ट्राइक है, आप दस स्ट्राइक तक सौदे भर सकते हो। आप दो रुपए की चीज़ को दो सौ रुपये का इसलिए कर देते हो क्योंकि इसके अंदर वॉल्यूम नहीं है और हेज फंड्स या फंड्स आते हैं उड़ा के ले जाते हैं, इसलिए थोड़ी सी स्ट्राइक को कम करो, ये पॉइंट्स भी बोला गया है। तो तीन अहम सुझाव हैं सेबी के, हालांकि ये फाइनल नहीं है बट ये कारगर हो सकते हैं। मेरे को जो बीस से तीस लाख वाला है थोड़ा अभी भी कम समझ में आ रहा है, मेरे को हाँ जो वीकली ऑप्शंस वाला है थोड़ा ज़्यादा अच्छे से लग रहा है कि ये फैसला बहुत सही हो सकता है कि one exchange one week one expiry, ये ऐसा कर दो ताकि ये ज़्यादा ठीक हो इसमें, क्योंकि टिपिकली फ्यूचर्स के अंदर वॉल्यूम नहीं बढ़ता, ऑप्शंस के अंदर वॉल्यूम बढ़ता है, वो भी वीकली वाले के अंदर। तो ये आपके पहले क्वेश्चन का जवाब है, मैंने थोड़ा समय लिया, माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ये बताना बहुत ज़रूरी था।
नहीं, नहीं, निश्चित तौर पर बहुत ज़रूरी था। और आ, हम भी तो यही चाहते हैं, हम भी चाहते हैं कि रिटेल निवेशक सुरक्षित रहें, आप इतने ज़्यादा स्पेकुलेटिव ट्रेड्स ना लें, जो करें लिमिट के अंदर करें और अपनी सुरक्षा को देखकर करें। और हम रोज़ आगाह भी करते हैं, जब भी हम आपको एफ एन ओ को ट्रेड बताते हैं, साथ साथ एक डिस्क्लोजर, डिस्क्लोजर वाला एक प्लेट भी चलाते हैं एफ एन ओ ट्रेडिंग को लेकर। लेकिन भी चलिए लौटते हैं ज़रा एफ I I's की पोजिशनिंग की ओर। लॉन्ग होल्डिंग हम पिछले करीब करीब 10 दिन से चर्चा कर रहे हैं कि ये बयासी तिरासी परसेंट के आसपास है, वो एज इट इज बनी हुई है। कुछ कुछ नए सेक्टर रोटेशन, सेक्टर चर्निंग हो रही है। अब देख रहे हैं कि कंजम्पशन, फार्मा ये सपोर्ट देने का काम कर रहे हैं। आप बताइए कि बाकी एफ I के आंकड़ों से वायदा में वहां से क्या संकेत मिल रहे हैं और किस तरह से आप रीड कर रहे हैं इसको?
देखिए, एफ एंड ओ के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको एफ I की जो नोटिस करवाया, देखो वहाँ से बढ़ नहीं रहा। आप पिछले 10 दिन से मेरे से यही बात पूछ रहे हो, मैं पिछले 10 दिन से बता रहा हूँ कि 84 परसेंट पे आके रुक गया है। और ये बात ऐसा नहीं कि मेरे को कुछ, मैं जादूगर हूँ, मेरे को पता है कि हाँ पिचासी परसेंट से ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। ये हिस्टोरिकल डाटा है, ये रीडिंग किया हुआ डाटा है, हेंस प्रूव्ड डाटा है, बैक टेस्टेड डाटा है। अगर 15 परसेंट पे एफ I आ सकता है तो पिचासी पे क्यों नहीं रोक सकता बॉस? आपका ये लॉजिक तो काम कर सकता है कि 15 पे एफ I आ जाएगा तो पिचासी पे क्यों नहीं रुकेगा एफ I? ये लॉजिक भी तो वैसा ही है ना, ये भी उतना ही रिजिड है, उतना ही पक्का है। तो ये बात आप समझ के चलिए कि एफ I की होल्डिंग इस समय अमतम भरी हुई है मार्केट के अंदर, वो इससे ज़्यादा बड़ी पोजीशन लेंगे नहीं। और ये रोटेशनल होता है, रोटेशनल इसलिए हो रहा है क्योंकि सेलिंग के मूड में कोई नहीं है, खासकर बड़ा इंस्टीट्यूशन एफ I cell ही नहीं कर रहा मार्केट के अंदर। वो सेल करेगा तभी तो आपके सेक्टर्स के अंदर क्रैक आएंगे, तभी तो आप चुनाव कर पाओगे ये अच्छा है ये बुरा है। अभी मैं आपसे पूछूं कि एक सेक्टर बताइए जो बहुत बुरा है, आप उसका नाम नहीं बता पाओगे। मैं अगर आपसे पूछ लूँ ना आज की डेट में कि एक सेक्टर ऐसा है जो बहुत बुरा है, आप बताइए जहां पे आपको बहुत ही प्रॉब्लम दिख रही है, आप एक सेक्टर का नाम नहीं ले पाओगे। वजह क्योंकि वो सारा का सारा सेक्टर मार्केट के अंदर अभी आपको रोल प्ले करवा रहा है। एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, बाजार के अंदर अगर आपको ऐसा लग रहा है कि देखिए कल तो Nifty 100 पॉइंट बढ़ा है या कुछ और पॉइंट्स बढ़ रहे हैं, तो मैं आपको इसका एक छोटा सा एग्जांपल से क्लियर कर देता हूँ। कल बैंक Nifty देखोगे ना 140 पॉइंट बढ़ी है, एक्चुअली में फ्यूचर में सिर्फ 20 ही पॉइंट बढ़ा है वो, क्योंकि प्रीमियम श्रिंक हो गए, सिर्फ 12 पॉइंट का प्रीमियम रह गया, इच्छा शक्ति नहीं रही खरीदने की। कहने का मेरे मतलब है कि अगर आप 100 पॉइंट के लिए भी कमाना चाहते हो ना मार्केट के अंदर, उसके अंदर भी गैप अप और गैप डाउन सब कुछ लगा हुआ है, आपसे ज़्यादा खरीदा नहीं जाएगा। एक और चीज़, ओपन इंटरेस्ट बहुत कम है मार्केट के अंदर। जब ओपन इंटरेस्ट कम होता है मार्केट ऑलरेडी श्रिंक्ड हो जाता है। और मैंने कई बार आपको नोटिस करवाया है, सृष्टि को और आपको भी और दर्शकों के सामने भी रखा है कि बाजार एक साइडवेज हो जाएगा। नए वालों को डिप की वेट करनी ही चाहिए। वो डिप के लिए आप बोलेंगे सर डिप की वेट करते करते हफ्ता हो गया नहीं आ रहा, तो सर हफ्ता हो गया बाजार चल भी तो नहीं रहा, कहाँ हुआ चौबीस पाँच सौ पार? कौन सी जगह ऐसी है मेरे को जरा दिखाई जहाँ पे चौबीस पाँच सौ पार हुआ और क्लोजिंग बेसिस पे गया हो, आप पार भी तो नहीं कर पा रहे। तो डिप की वेट ही करो नए वाले। तो मैं डिप के लेवल्स बता देता हूँ, आप चौबीस हज़ार दो सौ पे एंट्री करना, चौबीस हज़ार पे एंट्री करना, दो आपके इंपॉर्टेंट बढ़िया वाले एंट्री लेवल है, दरवाजे खुलेंगे, एंटर करना, आप चल जाओगे।
ठीक। और आपको चौबीस हज़ार से नीचे, मैं फिर से बोल देता हूँ, बियर्स की ग्रिप आएगी, बहुत फास्ट आएगी, हो सकता हो तेईस आठ सौ तक भी ड्रैग कर जाए, बट डरना नहीं, घबराना नहीं। फिलहाल तेईस आठ सौ तक मार्केट पूरी तरह से सेफ है, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जब तक हम चौबीस हज़ार दो सौ के ऊपर हैं, आप इसको मार्केट की एक स्प्रिंग समझ लेना। अगर आप सौ पॉइंट नीचे आए तो अगले दिन तैयारी कर लेना फिर से सौ पॉइंट ऊपर जाने की, स्प्रिंग की तरह। और आपने कल ही कल में देख लिया। तो मैंने शॉर्ट के लिए मेरी तरफ से ना है, खरीदना चाहते हो मैंने लेवल्स आपके लिए बता दिए हैं, और दोनों के ही टारगेट, नए और पुराने वाले दोनों के ही टारगेट, पहले 24,500 फिर 24,650 हैं, फिर की फिर देखेंगे अगर इसके बाद कुछ होगा तो।
ठीक है, तो शॉर्ट्स के लिए ना है Nifty में जो लेवल्स हैं उस पर आप ध्यान रखिए। पर डिम्पी, Nifty बैंक का क्या करें? वहां से फ्यूल थोड़ा सा कम जरूर है, पर क्या यहाँ पे भी निचले स्तरों में खरीदारी के मौके बनेंगे और आ, क्या रणनीति होनी चाहिए उनकी जिनकी के पास ऑलरेडी लॉन्ग पोजीशंस है Nifty बैंक में?
देखिए, कुछ नहीं आप कर सकते, उसकी मैं वजह बताता हूँ, क्योंकि आप निजी बैंक्स की बदौलत यहाँ तक पहुँचे हैं, लेकिन निजी बैंक की भी एक मर्यादा है, वो हर दिन आपको हेल्प नहीं करेंगे। ये तो आप थैंक यू बोलिए HDFC बैंक को और ICICI बैंक को कि यहाँ पर अभी भी वो टिकाए हुए हैं, और आप थैंक यू बोलिए एफ आईज़ को कि जिनकी बदौलत आप यहाँ तक पहुँचे हुए हैं और रुके भी हुए हैं। आप ये सोच लो ना, जिस आदमी ने यानी जिन एफ आईज़ ने तेरह परसेंट से तेईस तिरासी परसेंट करने में सिर्फ बीस दिन लिए, वो दस दिन में सिर्फ दो परसेंट अपनी पोजीशन नहीं बढ़ा पाए। जिन्होंने सत्तर परसेंट पोजीशंस बढ़ा दी बीस दिन में, उनको दस दिन लग गए अपनी दो परसेंट पोजीशंस नहीं बढ़ाने में। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एफ आईज़ यहाँ पे ना बेच रहे हैं ना खरीद रहे हैं, इसलिए मार्केट जस का तस है, बस ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, इसके अलावा और कुछ नहीं हो रहा। मैं आपको बैंक Nifty का आपने क्वेश्चन पूछा तो मैं आपको लेवल्स के हिसाब से क्लियर कर देता हूँ। मैंने लास्ट टाइम भी आपको क्लियर किया था, फिर से क्लियर कर देता हूँ। जब तक आप बावन हज़ार बावन हज़ार दो सौ के ऊपर हो, ये मार्केट एक स्प्रिंग है, जितने दबाओगे उतना ऊपर आ जाएगा, जोर से दबाओगे जोर से ऊपर आएगा, धीरे धीरे दबाओगे धीरे धीरे ऊपर आएगा। ये स्प्रिंग की तरह काम करेगा बावन हज़ार दो सौ, बावन हज़ार तक। लेकिन बावन हज़ार के जैसे नीचे चला जाएगा, ये धीरे धीरे करके बियर्स की चपेट में आ जाएगा। तब क्या होगा कि आमने सामने की लड़ाई होगी, तब ये स्प्रिंग वाला काम नहीं करेगा, तब ताकत का काम होगा, तब फाइट होगी और जो जीतेगा वो बलशाली आगे निकल जाएगा। तो फिलहाल बावन हज़ार, बावन हज़ार दो सौ तक डरो मत, कोई भी डिप आता है आप उसको प्लस करो, लेकिन डिप की वेट करो। बोले जी डिप आता नहीं है, नहीं आता बैठ जाओ शांति से। आपने कल 20 पॉइंट अगर बैंक Nifty से कमा भी लिए तो क्या कमा लिए? कल का आपको मैं फ्यूचर दिखाऊं एक बार जरा दिखाना, फ्यूचर्स के प्राइस 20 पॉइंट है सिर्फ, 20 पॉइंट्स इन फ्यूचर एडिशन हुआ है और 12 पॉइंट का प्रीमियम है। आप खुद से अंदाजा लगा लो मैं क्या बात बोलना चाह रहा हूँ। क्या 20 पॉइंट कमाने के लिए आओगे सर? 25 पॉइंट की तो कमीशन है, आपकी ब्रोकरेज है।
बीस पॉइंट कैसे कमाओगे? आप ये देखो zero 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 point zero four percent है, ये सिर्फ ट्वेंटी पॉइंट है, ठीक है। तो थोड़ा सावधानी रखिए, रेंज में रखिए। जिनके पास पोजीशंस हैं ऑलरेडी वो चाहें तो एक राउंड का प्रॉफिट बुक करना चाहिए। मेरे हिसाब से थर्टी परसेंट प्रॉफिट बुक करने में समझदारी हो सकती है। आप सेवेंटी परसेंट अपनी लॉन्ग पोजीशंस के साथ रहो, थर्टी परसेंट अपनी पोजीशंस को होल्ड भी करके रखो। ये लेवल्स मैंने लिखवा दी। ऊपर जाते समय मैं दोनों के टारगेट दे देता हूँ, नए और पुराने वालों के, वो है तिरपन हज़ार, फिफ्टी थ्री थाउजेंड तक बाजार वापस आ सकता है। ये दोनों के टारगेट्स हैं नए और पुराने वालों के लिए, लेकिन पुराने वालों का तो होल्ड करके चलना है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, और जो नए वाले हैं उनको डिप की वेट करनी है। इसके अलावा मेरे पास ना कोई जवाब है और ना ही कोई तरीका है, और ये बात मार्केट ही तय करेगा। रही बात शॉर्ट का सवाल पूछने जा रहे हैं तो बिल्कुल मना ही है, शॉर्ट ना पूछिए ना मैं बोलूँगा, क्योंकि मार्केट के अंदर शॉर्ट्स की दिक्कत नहीं है। एक और चीज़ छोटी सी मैं बता देता हूँ, no share F and O ban के अंदर है, नाइन शेयर अभी आप सीरीज की क्लोजिंग में नहीं हो, और इस बार बैंक Nifty इकतीस तारीख को खत्म होगा, यानी कि आपके बजट के बाद जाके खत्म होगा। इकतीस तारीख, इकतीस जुलाई लास्ट डेट है इस मंथ का भी, और Nifty इस बार पहले एक्सपायर होगा, एक हफ्ता पहले, वो 25 तारीख को एक्सपायर होगा। No share F and O ban के अंदर है। एंजाइटी का लेवल धीरे धीरे मार्केट के अंदर बढ़ रहा है। वो ये कह रहा है कुछ तो करो, ये कुछ तो करो वाला जब एंजाइटी आता है ना तो आपको चुप करके बैठना चाहिए। जिनकी एंजाइटी है पहले उनको कर देने दो, फिर आप आ जाना अंदर।
ठीक है, तो ये जो रणनीति है वो Nifty बैंक के लिए सुझाई गई है, तो शॉर्ट के लिए मनाही है दोनों ही इंडेक्स में। और जी हाँ, लाजमी भी है क्योंकि देखिए आप रोज़ रोज़ करके कोई ना कोई अलग सेक्टर जो है उभरता हुआ नज़र आ रहा है और उसमें काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट भी है। कल दिन था ऑटोज का, साथ ही फार्मा मजबूत है, पर आज कौन से सेक्टर उभरेंगे और हमारे एक्सपर्ट्स के रडार पे कौन से ऐसे Stocks है वो समझेंगे। इस बीच चलिए स्वागत करते हैं हमारे खास मेहमानों का। हमारे साथ अंशुल जैन, सोनी पटनायक और राहुल घोष, ये तीनों ही मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका। एंड सबसे पहले राहुल, आपसे एक बार Nifty या बैंक Nifty की रणनीति समझना चाहेंगे। आप कैसे देख रहे हैं दोनों ही इंडेक्स में कारोबार आज के लिए, और क्या आप भी शॉर्ट से थोड़ा इन स्तरों पे बचना चाहेंगे या फिर कोई कॉन्ट्रा ट्रेड्स भी हैं?
नमस्ते और गुड मॉर्निंग। तो बिल्कुल आ, मैं डिम्पी सर की सलाह से हित रखता हूँ कि शॉर्ट्स इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आ, लेना एब्सोल्युटली मुनासिब नहीं है।
Good morning.
कब शॉर्ट्स ले सकते हैं? जब 24,000 के नीचे आपको एक अच्छा बेरिश क्लोजिंग मिलता है, that is the level to go short. Currently long भी नहीं जा सकते हैं क्योंकि long reward to risk perspective से एकदम 24,200 पे भी मैंने ये कहा था, 24,400 पे भी मैं ये कह रहा हूँ कि purely risk to reward perspective से लॉन्ग नहीं जा सकते हैं। बैंक Nifty बहुत स्लो डाउन कर रहा है, हर रोज अंडर परफॉर्म कर रहा है, तो बैंक Nifty को थोड़ा कॉशियसली देखना पड़ेगा। तो on a day bank Nifty rally करता है, उस दिन अगर आपके पास लॉन्ग पोजीशन है तो मैं एग्जिट करने की सलाह दूंगा, यहाँ पे प्रॉफिट बुक करने की सलाह दूंगा। और Nifty पे तो definitely once again profit book करने की सलाह, एटलीस्ट 50% प्रॉफिट बुक करने की सलाह। स्टॉक स्पेसिफिक बहुत नेम्स है जो आपको अपॉर्चुनिटी देता है, दे रहा है।
अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट हो रहे हैं बहुत सारे स्टॉक्स, तो उन पे ज्यादा फोकस करना चाहिए मेरे हिसाब से।
बाजार में स्टॉक स्पेसिफिक रणनीति आपकी होनी चाहिए, उस पर फोकस कीजिए। और इंडेक्स की रणनीति ये है कि आप थोड़े थोड़े प्रॉफिट वहां पर बुक करते रहिए, ये भी सलाह है राहुल जी की तरफ से। अब चलिए सीधे स्टॉक्स पे चलते हैं और ये समझते हैं कि स्टॉक स्पेसिफिक अगर होना है तो कौन से शेयर हैं जो आपको ट्रेड का मौका दे रहे हैं। शुरुआत सोनी जी आपसे करेंगे। गुड मॉर्निंग, बताइए आपके शेयर कौन से हैं आज?
जी गुड मॉर्निंग एवरीवन। मेरा पहला पिक रहेगा हेवल्स में। करंट लेवल पे आप बाई कर सकते हैं, फ्यूचर्स में भी कर सकते हैं। स्टॉप लॉस लगाए 1890 का, यहाँ पे टारगेट रहेगा 1960 1970। हेवल्स में हमने देखा है कि 1900 के ऊपर एक अच्छा ऑप्शन चेन ब्रेकआउट आया है और कल क्लोज भी 1920 के ऊपर सस्टेन किया है। एक अच्छे रेंज को यहाँ पे एक फॉलो करते हुए सपोर्ट के साथ यहाँ पे बाउंस किया है और एक फ्रेश ब्रेकआउट को अटेम्प्ट करने वाला है टुवर्ड्स 1960 1970। वो तो रिस्क रिवॉर्ड के रेशियो के अनुसार 1970 पहला टारगेट बैठ रहा है, बट अगर उसके ऊपर सस्टेन करता है तो इन नियर टर्म वो 2000 के लेवल्स को भी टेस्ट कर सकता है। सो, काफी फेवरेबल रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है यहाँ पे। 1890 स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए और ये टारगेट फॉर 1970 पहला रहेगा, उसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो वो टुवर्ड्स 2000 भी जा सकता है। दूसरा पिक रहेगा यहाँ पे एमएनएम में। कल हमने देखा है कि एमएनएम में एक अच्छा तेजी बुलिश फ्रेश लॉन्ग्स भी बने हुए हैं और यहाँ पे जो है एक ब्रेकआउट आया है चार्ट्स पे। सो एमएनएम फ्यूचर्स भी आप बाई कर सकते हैं। स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए 2890 का, यहाँ पे टारगेट रहेगा 2970। एमएनएम में हमने कल देखा है कि कॉल की स्ट्राइक्स में ओपन इंटरेस्ट की अनवाइंडिंग हुई है and all the way till 3000 call strike तक ओपन इंटरेस्ट अनवाइंड हो रही थी। सेम टाइम पे 2880 और 2900 की पुट में काफी अग्रेसिव राइटिंग हो रही थी, तो सपोर्ट फॉर्म हो रहा था और कॉल राइटर्स अपने पोजीशन से एग्जिट कर रहे थे। सो एक बुलिश आउटलुक बन रहा है। सो यहाँ से 2970 3000 लेवल्स को टेस्ट कर सकता है एमएनएम।
ठीक है, एमएनएम कल हमने देखा था कि मारुति के बाद ऑटो में सबसे ज्यादा चढ़ने वाला ये शेयर था और कल ऑटो इंडेक्स कल का बाजार का कल लीडर भी था। एमएनएम आज भी आपको ये पैसे कमा के देगा। 1970 का टारगेट, 2890 का स्टॉप लॉस इसके लिए है और हेवेल्स के लिए 1890 का स्टॉप लॉस और 1960 और 1970 के टारगेट, ये दो शेयर। हेवेल्स भी कल हम देख रहे थे कि ये शेयर चल रहा था। पीएलआई वाली वो खबर भी आई थी कि पीएलआई की जो विंडो है उसको सरकार ने बढ़ाया है 12 अक्टूबर तक के लिए और उसके चलते ही जो एसी वाले, एलईडी वाले, ये सारे के सारे शेयर कल हमने चलते हुए देखे थे। अच्छा अंशुल जी, आपके शेयर्स कौन से हैं? गुड मॉर्निंग, बताइए सर।
नमस्कार अक्षय जी, नमस्कार सृष्टि जी, नमस्कार डिम्पी जी। Nifty से चालू करूंगा। मंडे क्लोजिंग शो में नोटिस कराया था कि Nifty में 15 मिनट के चार्ट पे कप हैंडल पैटर्न है, चौबीस तीन सौ पचास निकलता है तो ब्रेकआउट आएगा, चौबीस पाँच सौ टारगेट रहेगा, ऑलरेडी मिडवे आ चुका है। तो डिम्पी जी के साथ मैं एग्री करूंगा कि 50% प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए, बाकी 50% चौबीस पाँच सौ के लिए होल्ड कर सकते हैं। और क्लोजिंग शो में B E L three thirty two में बाई दिया था, थ्री फोर्टी का टारगेट हो चुका है। बाटा भी 1515 से 1550 इसका भी टारगेट हो गया है। तो प्रॉफिट बुकिंग करके कैश पे आना चाहिए। और अब जब कैश आ गया है तो दो मिड कैप काउंटर्स बाई दूंगा। पहला है जयंत एग्रो। जयंत एग्रो में 330 हफ्ते का बेस ब्रेकआउट आया है और ब्रेकआउट आने के बाद से 15 दिन से टाइट रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। करंट मार्केट प्राइस से इसको बाई करके चलना चाहिए। 325 पे 300 का स्टॉप लॉस रहेगा और 375 का टारगेट रहेगा। दूसरा स्टॉक रहेगा मयूर यूनिकोट। यहाँ पे भी 300 हफ्ते का बेस ब्रेकआउट आया है और उसके बाद से टाइटली कॉइल्ड है। ब्रेकआउट के बाद सेकंड राउंड कंसोलिडेशन है। 645 पे इमीडिएटली बाय करना चाहिए प्रीएम्प्टिव। छह सौ रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा और 745 रुपए का टारगेट रहेगा। ये दोनों टारगेट आने में एक से डेढ़ हफ्ते का समय लग सकता है।
तो दो ब्रॉडर मार्केट के काउंटर्स अंशुल जैन की तरफ से। पर राहुल, अब आपसे समझना चाहेंगे, बताइए आज के लिए आपकी स्टॉक कॉल्स कहाँ पे हैं?
तो मेरा औरो फार्मा और ब्रिटानिया दोनों लॉन्ग साइड पे है। पहले ब्रिटानिया की बात कर ले तो करंट मार्केट प्राइस पे लॉन्ग कर सकते हैं, स्टॉप लॉस होगा 5500। ऑल टाइम हाई के बहुत पास चल रहा है Britannia. Last week all time high hit करके एक छोटा सा करेक्शन आया था, करेक्शन गॉट बॉट इनटू, तो अभी फिर से लॉन्ग कर सकते हैं। स्टॉप लॉस जैसे मैंने कहा 5500 पे और टारगेट होगा 5800 पे। दूसरा है औरोबिंदो फार्मा, बहुत अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ऊपर जा रहा है काउंटर, करंट मार्केट प्राइस पे लॉन्ग कर सकते हैं, स्टॉप लॉस होगा 1285 का और टारगेट होगा 1400। तो औरोबिंदो फार्मा एंड ब्रिटानिया दोनों लॉन्ग साइड पे।
ओके, ठीक है। तो ब्रिटानिया और अरबिंदो फार्मा, एक चीज़ मैं आपको और बताऊं, कल अगर आप वायदा की शीट चेक कर रहे होंगे ना लॉन्ग साइड की, खाली लॉन्ग साइड की चेक करना, टोटल नहीं, तो आपको पहले तीन चार शेयर फार्मा के ही मिलेंगे। <clears throat> उसमें ल्यूपिन था, एक दो शेयर और थे, मेरे को भी ध्यान नहीं है, मैंने सुबह मार्क किया है डेस्क को। तो आप देखेंगे उसमें फार्मास्यूटिकल्स का प्ले अच्छा है। ये मौका भी है जिसे कहते हैं नज़ाकत भी है। मौका इसलिए है क्योंकि आपको एक डिफेंसिव चाहिए, और नज़ाकत इसलिए भी है क्योंकि यहाँ से भी पैसा बन सकता है। तो इसलिए आप फार्मास्यूटिकल्स वाला कोई भी शेयर आपको कोई भी गैस देना तो उसको गंभीरता से लेना, जैसे राहुल जी ने भी आपको औरो फार्मा दिया है। दूसरा पॉइंट ब्रिटानिया भी उनका मेरे को काफ़ी पसंद आया। ब्रिटानिया इसलिए भी है क्योंकि डिफेंसिव कम एग्रेसिव है, सामने मानसून है, कंजम्पशन की ऐसा कोई दिक्कत नहीं है और मेरे को लगता नहीं है कि इस तरह का मौका और आ सकता है जब आपका बाजार ऑल टाइम हाई पे हो, हाई बीटा ग्रीक्स वाले शेयर्स रुके हुए हों और आपको डिफेंसिव का प्ले मिल जाए। आईटीसी भी कुछ कुछ ऐसा ही है, अगर आप चेक करना चाहो तो आईटीसी भी चल रहा है, इसका पीयर है वो। अब आते हैं सोनी के शेयर पे। सोनी ने हेवल्स दिया, एम एंड एम दिया है, लीग से थोड़ा हटके हैं दोनों शेयर, बट दोनों का डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और दोनों की कल की क्लोजिंग भी काफ़ी अच्छी है, एम एंड एम की और हेवल्स की। अंशुल जैन ने जो दिए हैं वो नॉन एफ एंड ओ शेयर्स हैं, दोनों कैश के स्टॉक्स हैं और उनका है एक जयंत एग्रो। देखो ये फ्लेवर है मार्केट का, जयंत एग्रो, तो आप इस पर ज़रूर ध्यान रखना। और टारगेट भी ठीक है, बड़ा है, काफ़ी बड़ा है, तीन पचहत्तर तक का आप टारगेट दे रहे हो, तीन पच्चीस पे तो बंद है, पचास रुपये ऊपर का टारगेट है। और एक शेयर उन्होंने दिया है मयूर यूनिकोटस, ये बढ़िया शेयर है, हालांकि ये बहुत चल चुका है, अगर आप इसको देखोगे तो खरीद ही नहीं पाओगे, बट फिर भी इसके अंदर काफ़ी दम है। कल परसों मैं मैनेजमेंट का एक टेक भी पढ़ रहा था किसी मैगजीन में, तो वो कह रहे थे कि हमारा एक्सपेंशन प्लान काफ़ी ज़ोरदार है और वो बेनिफिट आपको मार्केट के अंदर भी होगा। सात पैंतालीस तक का टारगेट है। तो ये छः शेयर तीन मेहमानों ने दे दिए, तीनों ने अपने अपने फ्लेवर अपने अपने अंदाज में दिए हैं, लेकिन मेरा एक ही मानना है कि तीन मेहमान काफ़ी मेहनत करते हैं सुबह सुबह और आपको ये ट्रेड देते हैं। ना केवल उनकी इंटेलिजेंस बल्कि उनका रिस्पेक्ट, उनका कॉन्फिडेंस भी आपके पास आ जाता है ट्रांसफ़र होकर इन कॉल्स के ज़रिए। आगे बढ़ें, अब मैं अपने साथ अपने सहयोगी को जोड़ूंगा शरद को, ताकि वो आपको खबरों वाले शेयर्स और कुछ और बिजनेस वगैरह अपडेट होंगे तो वो भी आपको बैक टू बैक बता देंगे। शरद गुड मॉर्निंग, जरा बताइए खबरों वाले शेयर्स।
गुड मॉर्निंग डिम्पी। सबसे पहले जो है Q1 रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो आता है डेल्टा कॉर्प। यहाँ पे जो है कमज़ोर नतीजे देखने मिले हैं और यहाँ पे ऑफकोर्स रेवेन्यू में 30% का डाउन टिक आया और प्रॉफिट में भी देखें तो लगभग 70% का गिरावट देखने मिला है। JSW steel की बात करें, जो ऑपरेशनल अपडेट आए हैं तो largely inline set of numbers आए हैं JSW steel की। हालांकि कुछ माइंस बंद थे तो इसलिए आपको दिख रहा होगा कि 6% जो है sequentially down operational numbers production में देखने मिल रही है। Small cap company Marathon Nexgen Realty की भी अगर प्री सेल्स कलेक्शंस बोले तो largely mix set of numbers आए हैं या तो टुवर्ड्स द वीकर साइड देखने मिले हैं। तो दोनों ही बिजनेस अपडेट जो है नेगेटिव आया है आपके JSW steel और मैराथन नेक्सजेन रियल्टी का। अब खबरों वाले शेयर्स पे भी फोकस कर लेते हैं तो दो अहम ब्लॉक डील होने वाले हैं आज। मैनकाइंड फार्मा सबसे पहला रहेगा फोकस में, जहां पे कैपिटल ग्रुप एफिलिएट की कंपनी जो है लगभग 0.9% स्टेक की बिकवाली करने वाले हैं और डील 2% डिस्काउंट में होगा। इस एफिलिएट का नाम हेमा सिपेफ है और इनका 2.22% स्टेक कंपनी में है। अब ये स्टेक घ-, घट के 1% हो जाएगा। डिलीवरी का भी ब्लॉक डील होने वाला है आज, जहां पे कनाडा पेंशन फंड लगभग सा-, 3% से ज़्यादा की स्टेक की बिकवाली कर सकते हैं, जिसका कुल वैल्यू लगभग 900 करोड़ रुपए का है और ये कंप्लीट एग्जिट हो सकता है। ये डील प्राइस 3.5% डिस्काउंट तक हो सकता है और ऑलरेडी हमने जो है 25 अप्रैल को देखा था कि कनाडा पेंशन फंड ने लगभग 2.8% स्टेक की बिकवाली ओपन मार्केट में की है दो ब्लॉक डील्स के जरिए, जहां पे 900 करोड़ रुपए का वैल्यू का ट्रांजैक्शन हुआ है। MGL, IGL, Gujarat gas, इनके बारे में बात करें तो इनके लिए आज पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो देखने मिलेगा। गवर्नमेंट जो है सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी CNG पे कट कर सकती है। पहले रिपोर्ट्स आ रहे थे कि 14.4% था, अब उसको घटा के 5 टू 7% कर देंगे।
अभी इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जब लोअर टैक्सेस रहेंगे तो प्राइसेस भी घट जाएंगी पाँच से लेकर छः रुपये प्रति केजी, तो कंज्यूमर्स को तो फ़ायदा होगा ही, इन्वेस्टर्स को भी फ़ायदा होगा क्योंकि इन कंपनीज़ में भी अच्छी मूवमेंट आएगी और ख़ास करके M G L, I G L को ज़्यादा बेनिफिट होगा क्योंकि इनका 60 से 70% वॉल्यूम जो है यहीं से सी एन जी से आता है। विप्रो के लिए माइल्ड पॉजिटिव न्यूज़ है। कॉग्निजेंट जो है लगभग 4 करोड़ रुपए जो है पे करेंगे विप्रो की केस जो हुई थी सी एफ ओ के जतिन दलाल के ऊपर, तो एक टाइप से सेंटिमेंटली पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो है। पिडलाइट का भी शाम को मैनेजमेंट मीट हुआ था, नुवामा के ने होस्ट किया था, जहां पे तीन अहम बात सामने आती है। कोर कैटेगरी में अच्छी इंप्रूवमेंट आ रही है, सीलेंट कैटेगरीज में मैनेजमेंट का बुलिश नज़रिया है और इम्पोर्टेंटली कंपनी बनना चाहती है एक मेजर प्लेयर इलेक्ट्रॉनिक्स और ईवी के एडेसिव मार्केट का। ये एक नया वैल्यू क्रिएटिंग स्टेटमेंट कंपनी ने दिया है। इन्फोसिस भी 5 साल का करार किया है सेक्टर अलार्म के साथ, जहां पे क्लाउड सोल्यूशंस पे फोकस रहेगा। और रेल विकास निगम की बात करें तो दो अहम ऑर्डर आए हैं लगभग 400 करोड़ के और जो है एमओयू साइन किया है मिडल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के एक्सपेंशन को लेके। केडीडीएल का 88 करोड़ का बायबैक हुआ है टेंडर ऑफर के रूट के जरिए। बायबैक प्राइस 3700 रुपीज़ पर शेयर है, 12% प्रीमियम पे है, तो केडीडीएल को भी अपने रडार में ज़रूर रखिएगा। एच जी इंफ्रा की बात कर ले तो यहाँ पे लगभग 465 करोड़ का ईपीसी ऑर्डर आया है सोलर एनर्जी डेवलपमेंट के लिए। और वही अगर जीएमडीसी की बात करें तो यहाँ पे थोड़ी सी चेंजेस आई है उनकी गुजरात गवर्नमेंट के साथ पावर शेयरिंग को लेके, और उसके कारण एक कैपेक्स होगा लगभग 300 करोड़ रुपए का, तो फाइनेंशियल्स में हिट करेगा, तो थोड़ी स्लाइट नेगेटिव न्यूज़ फ्लो है। लॉयड मेटल्स की भी बात कर लेता हूँ, जहाँ पे हमारे खबर पे मुहर भी लग गई है कि क्यूआईपी क्लोज हो गया है, हमने मंडे को बताया था आपको। और यहाँ पे लगभग 4 मिलियन टन्स पर एनम का पेलेट प्लांट भी महाराष्ट्र में करेंगे और इस क्यूआईपी में क्वांट म्यूचुअल फंड ने भी अच्छी हिस्सेदारी ली है। तो ये तो खबरों वाले शेयर्स मैंने बता दिए, क्यू वन अपडेट्स बता दिए, लेकिन दो अहम लिस्टिंग है उसको भी मैं जल्दी से निपटा देता हूँ। यहाँ पे बंसल वायर्स फोकस में रहेगा। आईपीओ प्राइस 256 रुपीज़ का था, सब्सक्रिप्शन 63 टाइम्स हुआ था और एक्सपेक्टेड है लिस्टिंग गेंस 30 से लेकर 35% तक हो सकता है। वही एमक्योर फार्मा का भी आज लिस्टिंग है, जहाँ का आईपीओ प्राइस हज़ार आठ रुपया था, सब्सक्रिप्शन ऑलमोस्ट 70 टाइम्स था और यहाँ पे भी बाजार का एक्सपेक्टेशन है कि लगभग 25 से लेकर 30% तक का लिस्टिंग गेंस देखने मिल सकता है। तो ये सारे Stocks है जो आपको रडार में रखना चाहिए आज।
शुक्रिया, आपने सारे भी बता दिया कि अर्निंग्स किसके आई हैं, ये भी बताया खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं, और ये भी बताया कि आईपीओ के अंदर आज लिस्टिंग के दोनों शेयर्स के अंदर हो सकते हैं और बंसल वायर्स भी उसमें से एक है। आगे बढ़ते हैं, मेरे साथ एक और मेहमान जुड़ रहे हैं, अविनाश गोरक्षकर। अविनाश सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. मैं एक अर्निंग से शुरू करूंगा डेल्टा कॉर्प की। सर क्या हो गया इसकी अर्निंग्स को? इसके नंबर तो बेहद ही ख़राब आए हैं, बता रहे हैं कि इनका प्रॉफिट 68% कम हो गया, सिर्फ 22 करोड़ रुपए का रह गया। सर सरकार ने तो ऑलमोस्ट बातों बातों में बोल ही रखा ना, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है इस तरह के बिजनेस से, वो चलाओ आप, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। फिर क्या हो रहा है सर इसके बिजनेस में? इसकी प्रॉफिटेबिलिटी भी घटी, इसके रेवेन्यू भी घटा, इसका ऑपरेशंस में भी फॉल हुआ 30% का। ये खराब बच्चों के पेपर चल रहे थे क्या, जो बच्चे घूमने नहीं गए लोग सब?
एक बार जरा डेल्टा कॉर्प का जरा डिक्लाइंस बताएँगे आज कितना होगा? गैप डाउन तो खुलेगा, ये तो फिक्स है।
डिम्पी जी 134 पे इसका एक इमीडिएट सपोर्ट है, अगर ये होल्ड नहीं करता है तो स्टॉक में फिर लंबी गिरावट आएगी। 108 107 रुपए का स्विंग लो है, लगभग वहाँ तक डाउन साइड इसमें बन सकती है। 134 का लेवल वॉच करना चाहिए, अगर होल्ड हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर 107 रुपए आता हुआ दिख रहा है।
ओके ठीक है, डन। तो 107 आप कह रहे हैं आ जाएगा ये नीचे, ठीक है। बट अगर दिखाना इसका भाव कहाँ पे बंद हुआ हुआ है, ये प्रॉफिट के नंबर्स हैं, आप अपनी स्क्रीन पे खुद ही देख पा रहे हैं। 107 तक आ सकता है, यानी कि 35-40 रुपए तक की गिरावट आ सकती है। थोड़ा बी अवेयर रहना भाई, जल्दी जल्दी मत लेना। वैसे भी थोड़ा डाउन ट्रेंड में ही चल रहा था शेयर, कोशिश कर रहा था पुल बैक की, लेकिन फेल हो गया। आ, सोनी, एक बार ज़रा अडानी पोर्ट आप चेक करेंगे, इसके पास भी एक ऑर्डर मिलने की खबर है, शायद 30 साल के लिए इनको एक वापस एक पोर्ट को मेंटेन करेंगे, ऑपरेट भी करेंगे। दीनदयाल पोर्ट है वो, एक बार ज़रा आप देख के बताएँगे अडानी पोर्ट।
डिम्पी जी, अदानी पोर्ट्स पे यहाँ पे 1510 पे एक रेजिस्टेंस है, ऑप्शन चेन के अनुसार भी वो रेजिस्टेंस है, तो जब तक वो क्रॉस नहीं होता है अपसाइड थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा। उसके ऊपर ही क्रॉस होने पर आप देख सकते हैं कि 1550, 1560 के लेवल्स को एक बार टेस्ट कर सकता है, बट रेजिस्टेंस काफी स्ट्रांग है, सो क्रॉस होने पर ही आप लॉन्ग के तरफ पोजीशंस ले सकते हैं। डाउन साइड में कल और आज का जो एक उसने लो बनाया है टुवर्ड्स 1470, वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, और आज अगर ब्रेक करता है वो सपोर्ट तो थोड़ा सा इंट्राडे बेसिस पे आपको टुवर्ड्स 1440, 1430 रेंज को टेस्ट करते हुए नजर आ सकता है। सो इंट्राडे बेसिस पे या तो सपोर्ट 1470 या तो फिर रेजिस्टेंस 1510 को ब्रेक करना काफी इंपॉर्टेंट है डिटरमिन फॉर द ट्रेंड के लिए।
ठीक है, तो अदानी पोर्ट्स यहाँ पे आप नजर रखें। पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और बजट में सरकार सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर्स को बड़ी राहत दे सकती है। सूत्रों के हवालों से क्या खबर मिल रही है, ये पूरी डिटेल्स बताने के लिए हमारे साथ प्रकाश प्रियदर्शी जुड़ चुके हैं। प्रकाश, बताइए क्या कुछ बड़ी खबर है ये सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए?
देखिए, आगामी बजट में सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज और साथ ही साथ जो इसके कंज्यूमर्स हैं उनके लिए बड़ी खबर आ सकती है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि सरकार सीएनजी पर जो टैक्सेशन स्ट्रक्चर है उसमें बड़े बदलाव कर सकती है और सिर्फ सीएनजी पर ही नहीं बल्कि सीबीजी पर भी, जो कि कॉम्प्रेस्ड बायोगैस है, उस पर भी टैक्सेशन स्ट्रक्चर में बदलाव किया जा सकता है। ये प्रस्ताव पेट्रोलियम मंत्रालय की तरफ से वित्त मंत्रालय को सौंपा गया है। उस प्रस्ताव के हिसाब से, जैसा कि हमें सूत्र बता रहे हैं, सीएनजी पर जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी है, जो कि इस वक्त 14 परसेंट है, उसको घटाकर 5 से 7 परसेंट करने का प्रस्ताव दिया गया है। ऑयल मिनिस्ट्री ने यह सिफारिश की है। जाहिर तौर पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है आ, अगर आप सीएनजी कंज्यूमर्स के लिहाज से देखें।
इसके अलावा कॉम्प्रेस्ड बायोगैस के भी मसले में एक इंपॉर्टेंट सिफारिश की गई है, जिसके हिसाब से उस पर जो डबल टैक्सेशन स्ट्रक्चर है उसको रैशनलाइज करने की सिफारिश की गई है। इस वक्त होता यह है कि सीबीजी पर सरकार, हालांकि सीबीजी जो है वो जीएसटी के दायरे में है, जिस पर कि पाँच परसेंट जीएसटी वसूला जाता है, लेकिन कई मामलों में जीएसटी लेने के बावजूद भी उस पर भी 14 परसेंट सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी सरकार वसूलती है। लिहाजा डबल टैक्सेशन का मसला है। पेट्रोलियम मंत्रालय ने इस मसले को वित्त मंत्रालय के साम, सामने उठाया है। खासकर वैसे मामले में जब सीबीजी की ब्लेंडिंग सीएनजी में हो रही है, पहले ही पाँच परसेंट जीएसटी सीबीजी पर लग चुका है, लेकिन जब ब्लेंडिंग होती है फिर से सरकार उस पर 14 परसेंट सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी वसूलती है। जाहिर तौर पे जो एंड रिजल्ट आता है, प्राइसेस में बढ़ोतरी होती है और उसकी वजह से कंज्यूमर्स को भी लॉस है और सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को भी इसका नुकसान उठाना पड़ता है। लिहाजा इस बात की सिफारिश की गई है पेट्रोलियम मंत्रालय की तरफ से कि अगर सरकार गैस बेस्ड इकोनॉमी के टारगेट को हासिल करना चाहती है, 15 परसेंट जो हिस्सेदारी है ओवरऑल एनर्जी कंजम्पशन में गैस की करने की, अगर इस टारगेट को हासिल करना चाहती है तो जो टैक्सेशन का स्ट्रक्चर है उसमें बदलाव करना होगा। तो इस तरह की जो सिफारिशें हैं, जो प्रस्ताव हैं, वो वित्त मंत्रालय के सौंपे गए हैं और इस बात की बेहद संभावना है कि आगामी बजट में सरकार सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को रिलीफ देने के लिए, एक्सपेंशन को बढ़ावा देने के लिए, कंज्यूमर्स को इसका फ़ायदा देने के लिए सीएनजी और सीबीजी पर जो टैक्सेशन स्ट्रक्चर है उसमें बदलाव कर दे और जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी है उसमें भारी कटौती कर दे।
ठीक है, शुक्रिया प्रकाश। तो निश्चित तौर पर ये डबल बोनांजा होगा अगर बजट में सरकार ऐसा फैसला लेती है, क्योंकि कंज्यूमर को तो राहत मिलेगी ही, कंपनीज को भी अपना कारोबार बढ़ाने में मदद मिलेगी। जैसा कि आप बता रहे थे कि गैस बेस्ड इकोनॉमी की तरफ सरकार बढ़ना चाहती है। अविनाश जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। सर, सीएनजी कंजम्पशन, इसमें कोई दो राय नहीं कि सीएनजी हो या पीएनजी, यहां से इनका दायरा बढ़ने वाला है, यूजेस बढ़ने वाला है। अभी हमने कुछ दिन पहले देखा था कि बजाज ने अपनी सीएनजी वाली बाइक लॉन्च की है और अभी जो सेंट्रल एक्साइज टैक्स जो है उसको 14 परसेंट से घटाकर खबर ये आ रही है, प्रकाश जैसा ही बता रहे थे कि 7 परसेंट पर लाया जाएगा, यानी कि सीधे सीधे आधा। आप किस तरह से देख रहे हैं इसको, और ये जो कंपनीज ऑपरेट कर रही हैं एमजीएल, आईजीएल, गुजरात गैस या फिर गेल को भी इसमें जोड़ लीजिए, पाइपलाइन वाला काम करती है वो, आप फ्यूचर कैसा दिख रहा है और आपको इसमें से शेयर कौन सा बढ़िया लग रहा है सर?
गुड मॉर्निंग अभिषेक। देखिए, पहली बात तो गवर्नमेंट सीएनजी को जिस प्रकार से प्रायोरिटी दे रही है, इस बात का क्लियर इंडिकेशन है कि गवर्नमेंट क्लीन फ्यूल को प्रमोट कर रही है। और ये uh, मेरे ख्याल से जो बीजेपी गवर्नमेंट थी उनके मैंडेट में, यानी जो मैनिफेस्टो था जब इलेक्शन के पहले, तभी उन्होंने क्लियरली कहा था कि वो गैस का कवरेज कंट्री में बढ़ाना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल से ये सारे जो यू नो गैस मार्केटिंग वाले जो कंपनियां हैं, जैसे कि एमजीएल हो गया, गुजरात गैस, आईजीएल, गेल, इनके लिए लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जैसे ही यू नो ड्यूटीज कम होती है और सबसे बड़ी बात गवर्नमेंट अगर पुश करना चाहती है, यू नो ज्योग्राफिकली इसका यूसेज बढ़ाना चाहती है, तो ये सारी कंपनीज को डेफिनेटली थोड़ा बहुत बेनिफिट मिलेगा। वॉल्यूम तो बढ़ेगा ही, मेरे ख्याल से प्राइसिंग में भी थोड़ी बहुत बेनिफिट मिलेगी। और हमने देखा है कि अभी ऑटो सेक्टर में भी आ, काफी लोग अभी सीएनजी गाड़ियां प्रेफर करते हैं, क्योंकि माइलेज भी अच्छा होता है, कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस भी काफी कॉम्पिटिटिव होता है कंपेयर टू पेट्रोल। तो मुझे लगता है कि ये आज के सत्र में डेफिनेटली थोड़ा बहुत पॉजिटिव न्यूज है। एक बार ये पूरी तरह से फ्रक्टिफाई होता है, जो ड्यूटी आप बता रहे हैं कि आधा हो जाएगी चौदह से सात परसेंट, ये अगर जल्द ही ऑफिशियली अनाउंसमेंट आता है तो मेरे ख्याल से मार्केट डेफिनेटली इसमें अच्छी यू नो इन स्टॉक्स में री रेटिंग देखने की पॉसिबिलिटी करेगी। मुझे लगता है कि अगले साल तो इनके लिए काफी अच्छा रहेगा और एफ वाई ट्वेंटी फाइव के सेकंड हाफ में आपको शायद इसका बेनिफिट मार्जिन में भी देखने को मिल सकता है।
मार्जिन में भी बेनिफिट आ सकता है इनके और इन कंपनीज के लिए पॉजिटिव होगा यहाँ से। एक काम करते हैं, ब्रोकरेज रिपोर्ट समझ लेते हैं। हमारे सहयोगी अंश भीलवार हमारे साथ जुड़ गए हैं और हमने कल देखा था कि मारुति में करीब सात परसेंट के आसपास की तेजी रही, जो यूपी सरकार से जिनको तोहफा मिला उसके चलते, तो निश्चित तौर पर मारुति को लेकर रिपोर्ट्स होंगी, बाकी भी होंगी। अंश बताइए कौन कौन सी रिपोर्ट्स आई हैं जहां पर आज फोकस करना चाहिए?
तो जेफरीज की रिपोर्ट है सुप्रीम इंडस्ट्री पे और उन्होंने खरीदारी की राय दी है। इसी के साथ साथ जो टारगेट प्राइस है वो भी कुछ 5390 से बढ़ाकर 6700 कर दिया है। कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स बताए गए हैं यहाँ पे, जैसे कि पाइप वॉल्यूम कंपनी का 27 परसेंट से बढ़ा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, अप्रैल से लेके मई महीने तक का ये जो ड्यूरेशन है इसके अगर देखा जाए तो। साथ ही साथ कंपनी का जो फोकस है वैल्यू एडेड सेल्स पे, उसके वजह से कंपनी के मार्जिन में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट आ सकता है। उन्होंने ये भी बताया कि कंपनी की जो वाइड रेंज है प्रोडक्ट की और स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन है, इससे भी उन्हें मार्केट शेयर गेन करने में काफ़ी सहायता हो सकती है। उनके हिसाब से एस्टिमेटेड उन्हें किया है कि कुछ 25 परसेंट अर्निंग ग्रोथ हो सकती है एफ वाई ट्वेंटी फोर से लेके एफ वाई ट्वेंटी सेवन तक, जिसके चलते वो पॉजिटिव है इस कंपनी पर। मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट आई है मारुति सुजुकी पर और उन्होंने ओवरवेट की रेटिंग दी है। टारगेट प्राइस भी 14,105 दिया गया है और ये इसकी खास वजह है कि यूपी गवर्नमेंट ने वेव ऑफ कर दिया रोड टैक्स हाइब्रिड कार पे, जिससे सबसे ज़्यादा लाभ यहाँ पे हमें मारुति को होते हुए नजर आ रहा है। और उनका ये भी कहना है कि यूपी के साथ साथ दूसरे स्टेट भी ये चीज़ फॉलो कर सकते हैं, जिससे मारुति को और भी लाभ मिल सकता है। मारुति पर दरअसल रिपोर्ट मैक्वायरी की भी आई है और उन्होंने न्यूट्रल की रेटिंग दी गई है, लेकिन टारगेट प्राइस यहाँ पे हमें 11,565 का नजर आता है। इनके भी हिसाब से सेम रीज़न है, यूपी ने रिड्यूस कर दिया है टैक्स, जिसके वजह से यहाँ पे काफ़ी चीप भी हो सकती है हाइब्रिड कार्स। उनका ये भी कहना है जो प्राइस डिफरेंस होता है हाइब्रिड कार्स और internal combustion E I E I C E vehicles में, उसका जो गैप है वो पहले 20% था, वो भी घटकर 10% हो गया है। तो इसकी वजह से हाइब्रिड कार्स को भी एक अच्छा पुश मिलता हुआ यहाँ पे नजर आता है। साथ ही साथ पॉजिटिव सेंटिमेंट है मारुति के लिए, क्योंकि 20% शेयर होल्ड करते हैं मारुति हाइब्रिड इंडस्ट्री में, करीब करीब ये 2023 का एस्टिमेट किया गया है।
ग्लोबल स्पिरिट पर भी रिपोर्ट है और ये इनक्रेड की रिपोर्ट है। उन्होंने ऐड की रिकमेंडेशन दी है। टारगेट प्राइस भी 1562 से बढ़ाकर 1599 कर दिया गया है और उनका कहना है कि बहुत अच्छा performance E N A, I M I L और I M F L segment में हुआ है, जिसके वजह से इन्हें काफ़ी अच्छा पॉजिटिविटी नज़र आता है। साथ ही साथ उनका कहना है कि रॉ मटेरियल और पावर कॉस्ट भी काफ़ी हद तक स्टेबलाइज हो चुके हैं, जो कि एक पॉजिटिव है कंपनी के लिए। उनका ये भी कहना है कि एबिटा मार्जिन एथेनॉल और I M I F, I M I L के लिए कुछ 10% और 20% रह सकता है, जिसके कारण वो पॉजिटिव है इस कंपनी को लेकर। इनक्रेड की एक और रिपोर्ट आई है LTI mindtree पे और उन्होंने रिकमेंडेशन में पहले रिड्यूस की रेटिंग दी गई थी, उसे चेंज करके अभी ऐड की रेटिंग दी दी गई है। टारगेट प्राइस भी कुछ 5998 का कर दिया गया है, पहले टारगेट प्राइस 5377 का था। उनका कहना है कि एनर्जी और यूटिलिटी और साथ ही साथ फाइनेंशियल सेक्टर और इंश्योरेंस में काफ़ी अच्छा ग्रोथ नज़र आ रहा है, जिस वजह से उनके रेवेन्यू में भी काफ़ी एक अच्छा बूस्ट दिख सकता है। साथ ही साथ मार्जिन भी अभी एट प्रेजेंट बहुत ही लोएस्ट लेवल पे, यहाँ से एक अच्छा इंप्रूवमेंट आ सकता है, जिसके चलते वो पॉजिटिव है इस कंपनी को लेकर। तो इन Stocks पर नजर रखें।
ठीक है, शुक्रिया अंश आपका, काफ़ी विस्तार से आपने सारी की सारी रिपोर्ट्स बताई, लेकिन मारुति को लेकर एक बार फिर से जिक्र करना चाहेंगे और सोनी जी आपसे व्यू चाहेंगे। कल की बड़ी तेजी के बाद प्रश्न ये है कि आज क्या होगी चाल मारुति की। हालाँकि मॉर्गन स्टैनली ने दिया है चौदह हजार रुपए के ऊपर का लक्ष्य और ये कह रहे हैं कि बाकी राज्य भी इसको फॉलो कर सकते हैं और कंपनी की तरफ से हाइब्रिड गाड़ियों पर फोकस और बढ़ सकता है। फिलहाल अगर हम उनके पोर्टफोलियो में बात करें तो ग्रैंड विटारा है, इन्विक्टो है, जो हाइब्रिड गाड़ियां ये बेच रही हैं। आप स्टॉक को कैसे देख रही हैं? कल 12,827, सीधे सीधे 800 रुपए का जंप एक सत्र में हो गया है। आज क्या करें, क्या ये कंटिन्यू होगा या फिर थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग आएगी तो फिर से खरीदना चाहिए?
अभिषेक जी, यहाँ पे मारुति ने जहाँ से एक लेवल पे सपोर्ट लेकर बाउंस किया है, वो सपोर्ट करीबन 12,000 के करीब था। सो काफी अच्छा सपोर्ट पकड़ा हुआ है और वहाँ से स्ट्रेंथ कलेक्ट करते हुए कल उसने जंप दिखाई है with breakout with volumes. So यहाँ पे कंटिन्यू करेगा या you know upside एक फ्रेश ब्रेकआउट आने के चांसेस हो सकते हैं अबव 13,150, उसके ऊपर आपको एक फ्रेश ब्रेकआउट नजर आ सकता है। सो स्टॉक में स्ट्रेंथ है, होल्ड कर सकते हैं। अगर किसी ने ऑलरेडी कल के लेवल से लेके रखे तो थोड़ा सा यहाँ पे स्टॉप लॉस को ट्रेल कर दीजिए। 12,450 के पास यहाँ पे आप स्टॉप लॉस ट्रेल कर दीजिए और होल्ड कीजिए। का एक बार 13,150 के लेवल को क्रॉस करता है, उसके ऊपर आपको 13,500 की तरफ भी जाते हुए नजर आएगा। स्टॉक में स्ट्रेंथ है, एक दो दिन लगेगा उसको वो फ्रेश ब्रेकआउट देने में, बट डेफिनेटली वो जब ब्रेकआउट करेगा एक फ्रेश राउंड ऑफ रैली आपको नजर आएगा टुवर्ड्स 13,500।
ठीक है, तो मारुति सुजुकी 13,150 इसके ऊपर जाने का वेट करें और उसके बाद स्टॉक में जो मोमेंटम है उसको उसका फ़ायदा उठाएँ। साथ ही जो आज खबर आ रही है कि सीएनजी की जो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के लिए जो है टैक्स में राहत आ सकती है, ये भी एक बेनिफिट हो सकता है मारुति सुजुकी के लिए, क्योंकि सीएनजी में भी ये मार्केट लीडर है। तो बशर्ते अगर सीएनजी की कीमतें कम होती हैं तो कंज्यूमर्स को ज़्यादा फ़ायदा होगा, ज़्यादा गाड़ियाँ बिकेंगी, तो इस पे भी हम नज़र ज़रूर रखेंगे। पर ब्रोकरेजेस के रडार पे lti mindtree भी है, यहाँ पे इनक्रेड का एक अपग्रेड आया है, रेटिंग भी अपग्रेड की है, साथ ही लक्ष्य भी बढ़ाए हैं। अंशुल, क्योंकि आईटी स्पेस थोड़ा फ्लेवर में ज़रूर है, कल थोड़े से ये ऊपर से नीचे ज़रूर आए थे, पर lti mindtree चार्ट्स पे कैसे प्लेस लग रहा है आपको और क्या यहाँ पे कोई फ्रेश ट्रेड बनता है?
देखिए सृष्टि जी, आईटी पे हम काफी बुलिश हैं। आईटी इंडेक्स में चार महीने के करेक्शन के बाद ब्रेकआउट आया है, तो अगले तीन से चार महीने आईटी बहुत अच्छा लग रहा है और lti mindtree में भी एक कप हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट आया है। इस स्टॉक में ऑलमोस्ट रीटेस्ट कंप्लीट हो जाता है, लेकिन अच्छी न्यूज आई है तो लग नहीं रहा कि दो दिन की और डाउन मूव लेके रीटेस्ट कंप्लीट करेगा। फ्रेश ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी अब बढ़ गई है। 5410 जैसे ही स्टॉक क्रॉस करेगा इसमें ब्रेकआउट कंफर्म हो जाएगा और एक अपसाइड लगभग लगभग जो दिख रही है वो 5800 तक की दिख रही है, बट इमीडिएट टारगेट जो स्विंग हाई बनेगा 5550 का रहेगा। इसको क्रॉस होने के बाद लगभग लगभग हम 5800 तक आते हुए दिखेंगे। तो स्टॉक को ना सिर्फ एक से दो दिन बल्कि एक से दो हफ्ते के प्रोस्पेक्टिव से अगर लेते हैं तो 5800 तक के टारगेट आराम से मिल जाएंगे।
से दो हफ्ते में 5800 तक के टारगेट्स जो है आप इस पे ध्यान में रख सकते हैं। पर अंशुल, एक और काउंटर पे नज़र दीजिए, नज़र अपना व्यू बताइए, क्योंकि फार्मा स्पेस में भी काफ़ी अच्छा एक्शन है। और औरबिंदो फार्मा ले लीजिए, यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट है। Torrent pharma, Cipla, Sun pharma, सभी दिग्गज फार्मा काउंटर्स जो हैं अच्छे, अच्छे मजबूत हैं। इस बीच ग्रैन्यूल्स इंडिया पे एक बार राय दीजिए, ये काउंटर भी ऊपर आ रहा है, पर कितना भरोसा किया जाए इसके अप मूव में और क्या यहाँ पे कोई ट्रेड बनता है?
जी ग्रैन्यूल्स में 169 वीक्स का बेस ब्रेकआउट था, रीटेस्ट करने के बाद फ्रेश मूव में अभी इसने केवल स्विंग हाई क्रॉस किया, तो ओवरऑल इस जो पूरे ब्रेकआउट का टारगेट है वो लगभग लगभग साढ़े आठ सौ रुपए है, तो यहाँ से भी काफी अच्छी अपसाइड बची है। शॉर्ट टर्म में फिबोनाची एक्सटेंशन का रेजिस्टेंस जो आएगा वो 570 के अराउंड आएगा, तो इमीडिएटली अगर तीन से पांच दिन का व्यू है तो 565, 570 तक का अपसाइड है और तीन से चार महीने का व्यू पकड़ रहे हैं तो आठ सौ रुपए तक ये स्टॉक ऊपर में आ सकता है।
ठीक है, दो शेयर मेरे पास और हैं। <clears throat> एक मैं पूछूंगा सोनी पटनायक से और दूसरा अंशुल जी आपसे। पहले मैं ज़रा सोनी के पास जाता हूँ। सोनी, एक ज़रा रेन इंडस्ट्रीज चेक करना, मेरे को लग रहा है बहुत ही प्यारा ब्यूटीफुल सा बेस इसके अंदर बन गया है, ये शेयर चल सकता है और कोई बड़ी बात नहीं है, 200-300 तक भी शेयर चला जाए। आपको भी ऐसे कुछ दिख रहा है क्या? आप इसको वीकली देखेंगे तो थोड़ा और अच्छा दिखेगा आपको, जो एक्चुअली मैंने भी देखा है तो मेरे को वीकली पे और ब्यूटीफुल लगा ये। एक बार आप और देख लीजिए।
या डिम्पी जी, यहाँ पे रेन इंडस्ट्रीज वीकली पे हम देखेंगे तो 200 EMA ऑन वीकली बेसिस 163 लेवल से सपोर्ट लेकर ही बाउंस किया है। सो बहुत ही अच्छा यहाँ पे सपोर्ट बन चुका है 163। सपोर्ट स्टॉप लॉस यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। इमीडिएट बेसिस पे हम देख सकते हैं कि 176 पे एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर क्रॉस करते ही वो 182 और 190 रेंज को टेस्ट कर सकता है। सो स्टॉप लॉस यहाँ पे लगाए 163, होल्ड कीजिए। 176 का पहला रहेगा टारगेट, उसको क्रॉस करता है तो आपके ऊपर, उसके ऊपर आपको 182 190 की रेंज तक एक बार टेस्ट कर सकता है। So definitely I think risk reward ratio भी यहाँ पे फेवरेबल बन रहा है, आप इसको होल्ड कर सकते हैं विद 163 स्टॉप लॉस।
ठीक है, डन। तो 163 का एक स्टॉप लॉस लगाइए, इस शेयर को नोटिस कीजिएगा। मैंने आपके लिए ढूंढा है ये शेयर, अगर मिल आपको अच्छा लगे तो आप अपने वित्तीय सलाहकारों से पूछ के ज़रूर लीजिएगा। सोनी ने आपको रिकमेंडेशन भी दे दी है इस पर। इसी तरह का एक और शेयर भी है जिसका नाम है लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स। अगर आप उसको भी चेक करेंगे वीकली बेसिस पर, हूबहू रेन इंडस्ट्रीज जैसा ही पैटर्न उसका भी आपको दिखेगा। ये आपको बताएंगे अंशुल जैन। अंशुल जैन जी जरा बताइए, इसका बेस बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शानदार है और बेस है करीब करीब 230 का।
डिम्पी जी, इसमें 83 वीक्स का ऑलमोस्ट बेस बन रहा है और बेस के अभी मिड पे है, तो यहाँ से बेस के अपर एंड पे आ सकता है। तीन सौ उन्नीस रुपए बेस का अपर एंड है, तीन सौ उन्नीस रुपए इमीडिएट टारगेट रहेगा। बेस का अपर एंड टेस्ट करने के बाद ये लगभग आठ दस हफ्ते कंसोलिडेट करेगा, क्योंकि ब्रेकआउट इमीडिएटली रन अवे नहीं आता है। अपर एंड के आसपास आके फिर कंसोलिडेट करेगा और फिर जब ब्रेकआउट आएगा स्टॉक में तो पहला टारगेट जो बनेगा वो प्रीवियस स्विंग हाई 2022 के जो रहे हैं 488 के अराउंड, वहां तक आ सकता है। और केमिकल पूरा सेक्टर मेरे को तेज लग रहा है। एफसीएल हमने अपने क्लाइंट्स को बाय रिकमेंड किया है, तो पूरे सेक्टर की तेजी है, तो उसमें ये स्टॉक भी चलना स्टार्ट करेगा।
ओके ठीक है, केमिकल्स तो तेज़ है लेकिन केमिकल्स के बहुत सारे शेयर्स उस लिहाज से नहीं चल रहे। मैं दो शेयरों का नाम स्पेसिफिकली लूँगा, एक एस आर एफ है और दूसरा टाटा केमिकल्स है। अगर आप उन दोनों शेयर्स को चेक करोगे तो उनमें ज़्यादा मज़ा नहीं है, लेकिन फिर भी आप बहुत ही स्पेसिफिक रहिए, आपका सारा काम बन सकता है। आ, एक तो एक शेयर में और आता हूँ जिस पे मेरे को अविनाश सर की एक रिकमेंडेशन देनी है। अविनाश सर, ये असाही इंडिया को आप कवर करते थे, मेरी आपसे कई बार इसके रिगार्डिंग मुलाकात हुई है और आपने इस शेयर के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई और इस शेयर चला भी, इसकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी रही है। दिखा दो इसका मंथली और इसका एनुअली चार्ट भी, साल का और एक मंथ का चार्ट भी। असाही इंडिया सर आ, अभी भी पोजीशन ली जा सकती है? पौने सात सौ रुपये का हो गया।
मेरे ख्याल से ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑटो कंपोनेंट प्लेयर है जो मारुति को सप्लाई करता है। और ग्लास की बात करें तो फ्लोट ग्लास और जो विंडोज की ग्लास बनती है वहां पे इनका काफी बड़ा मार्केट एक्सपोजर है। दूसरी कंपनी जो इंडिया में काम करती है वो सेंट गोबेन है, लेकिन ये थोड़ी सी मार्जिनल प्लेयर है और जिस प्रकार के OEMs you know Asahi India के पास में है, मुझे लगता है कि देखिए अगर मारुति को वॉल्यूम ग्रोथ का बेनिफिट मिलता है तो कहीं ना कहीं डेफिनेटली इसका फायदा you know Asahi India को मिलेगा। इनफैक्ट इनके पास हुंडई जैसा बड़ा क्लाइंट भी है, तो कहने का बात है कि जैसे वॉल्यूम ऑटो सेक्टर में बढ़ता है तो डेफिनेटली ओईएम क्लाइंट जो इनके पास है इसका फायदा कंपनी को जरूर मिलेगा। अभी शेयर डेफिनेटली चढ़ तो चुका है, लेकिन ऐसी कंपनीज में हमने देखा है डिम्पी की जब प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी का होता है, कस्टमर्स बहुत you know तगड़े आपके पास होते हैं, तभी आपको वॉल्यूम ग्रोथ की कोई फिक्र होती नहीं है। और मार्केट फ्यूचर को देखता है तो एफ वाई ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स की अगर हम बात करें तो जिस प्रकार का ग्रोथ अभी इस साल आने वाला है ऑटो सेक्टर में, हमको लग रहा है कि कहीं ना कहीं करंट प्राइस पे भी या अगर थोड़ा सा you know stock correct होता है तो इसमें एक छोटी पोजीशंस आप जरूर बना सकते हो, क्योंकि काफी यूनिक बिजनेस है, अच्छी वेल मैनेज्ड कंपनी और प्रोडक्ट पोटेंशियल काफी अच्छा है।
डन सर, आपने यहाँ बोल दिया तो फिर तो हम ध्यान रखेंगे ही रखेंगे, क्योंकि आपने काफ़ी सोच समझ के सारी कंपनीज को छांट के आप बताते हो। हाँ में आ, एक सोनी पटनायक से और शेयर मेरे को पता करना है। सोनी, आप एक शेयर को और ज़रा चेक कीजिए, मैंने आपके लिए निकाला हुआ है एच एफ सी एल। एक बार ज़रा ये शेयर भी चेक कीजिए एच एफ सी एल। इसका भी अगर आप वीकली चेक करेंगे वन टू थ्री और फोर, चार बार ये नब्बे के आसपास आया, ठीक है, वहाँ से एक अच्छा बड़ा ब्रेकआउट इसके अंदर मिला हुआ है एच एफ सी एल। आप मेरे को बताइए और कितना चलेगा?
डिम्पी जी, यहाँ पे वीकली बेसिस पे यानी कि थोड़ा सा पोजिशनल प्ले अगर हम देखेंगे तो ये कंटिन्यूसली 90 110 इस रेंज से स्ट्रेंथ कलेक्ट करते हुए टुवर्ड्स 130 135 के रेंज को टेस्ट किया है। सो, यहाँ पे हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग का चांस हो सकता है। टुवर्ड्स सपोर्ट ही आपको ये you know एक रीइनिशिएट करना चाहिए लॉन्ग। सो मेरे ख्याल से थोड़ा सा वेट कीजिए, 120 115 का रेंज अगर यहाँ पे नजर आता है वीकली बेसिस पे तो यहाँ पे उसी लेवल पे उसी रेंज पे आपको रीइनिशिएट करने का मौका मिलेगा लॉन्ग्स की तरफ। सपोर्ट अभी भी वही बैठेगा। इनफैक्ट थोड़ा सा ऊपर भी सपोर्ट अगर हम देखेंगे तो 107 पे अच्छा सपोर्ट है। सो टुवर्ड्स सपोर्ट आप बाई करेंगे, वहां से बाउंस कर सकता है towards 130। So risk reward ratio favourable रहेगा। यहाँ पे हल्का सा मुनाफा वसूली नजर आते हुए आ, आ, नजर आ रहा है। सो डिप का इंतजार कीजिए रीइनिशिएट लॉन्ग्स करने के लिए, तभी आपका यहाँ पे फेवरेबल है।
गिरावट पर खरीदना एच एफ सी एल एक सौ सात का सपोर्ट है, उसके पास अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा है। फिर से बाउंस करके जाएगा एक सौ तीस रुपए तक। फिलहाल भाव है एक सौ सत्ताईस रुपए का एच एफ सी एल का। दो स्टॉक जिसपे आप जानना भी चाहते होंगे राय और अपने एक्सपर्ट से हम पूछते हैं। अंशुल जी, एक जरा स्टॉक चेक कीजिए, एक्साइड। हम देख रहे हैं कि कुछ दिनों से रेंज में था लेकिन फिर से अब धीरे धीरे चलना शुरू कर दिया है ये शेयर एक्साइड का। और कल एक अच्छी खबर भी आई कि ये बैटरी वाली कंपनीज अपना दाम बढ़ाने जा रही हैं। एक्साइड कैसा लग रहा है आपको और क्या इसमें तेजी करनी चाहिए?
अभिषेक जी, एक्साइड आपके चैनल पे पाँच सौ नौ रुपए में मैंने रिकमेंड किया था, 525 का इमीडिएट टारगेट था और पाँच सौ नब्बे रुपए का फाइनल टारगेट दिया था। फाइनल टारगेट अचीव हुआ है, लेकिन वीकली चार्ट पे किसी तरह का करेक्शन या रिवर्सल नहीं दिख रहा है। यहाँ पे कंटिन्यूएशन मूव दिख रहा है। तीन टाइट वीक्स हो चुके हैं और डेली चार्ट पे कल ब्रेकआउट दिया है स्टॉक ने, तो करंट मार्केट प्राइस से बाई कर सकते हैं। स्टॉप लॉस इसमें बनेगा पाँच सौ, फाइव फिफ्टी नाइन रुपीज का और ऊपर में इमीडिएट बेसिस पे 615 पे एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, अगर उसको सरपास कर लेता है तो 645 तक का इमीडिएट टारगेट एक से डेढ़ हफ्ते में बन सकता है। बहुत बेहतरीन स्ट्रक्चर है डेली और वीकली चार्ट पे, करंट मार्केट प्राइस से फ्रेश ट्रेड लेना चाहिए।
45 का टारगेट एक्साइड इंडस्ट्रीज के लिए आपको इसमें खरीदारी करनी चाहिए, थोड़ा सा लंबा व्यू रख के। अविनाश जी, आप जरा एक बार फार्मा पर सर व्यू दीजिए, क्योंकि हम देख रहे हैं कि डिफेंसिव्स की तरफ से कहीं ना कहीं लोग शिफ्ट हो रहे हैं और फार्मा में फिर से रौनक आ रही है, अच्छे मूव्स आ रहे हैं। कल भी अगर हम देखेंगे तो सन फार्मा, डिवीज, ये तमाम शेयर चल रहे थे। आपको बढ़िया क्या लग रहा है सर फार्मा में, अगर किसी, किसी को कुछ अगर नई बाइंग करनी हो तो आपके लिहाज से मौके कहां पर हैं?
नहीं, मेरे ख्याल से देखिए फार्मा सेक्टर में थोड़ी सी बाइंग इसलिए आ गई है क्योंकि एक्सपेक्टेशन है कि इस बजट में हेल्थ केयर को लेके कुछ अनाउंसमेंट्स गवर्नमेंट करेगी और इसका फायदा बहुत डोमेस्टिक यू नो कंपनीज को मिलेगा। और ज्यादातर जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनीज है, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा exports you know companies earn करें, तो मुझे लग रहा है कि देखिए सन फार्मा की बात करें, सिप्ला की बात करें, डॉक्टर रेड्डीज की बात करें, तो मुझे लग रहा है कि ये सारी कंपनीज का बड़ा एक्सपोजर यूएस मार्केट है और बहुत समय से यूएस मार्केट में ऐसा कोई वोलेटाइल ट्रेंड देखा नहीं है। इनफैक्ट मार्जिन्स जो यूएस मार्केट से कंपनीज बनाती है वो अभी ग्रेजुअली इंप्रूव हो, हो रही है। यूएस एफडीए रिलेटेड इश्यूज भी अभी बहुत कम हो चुके हैं। तो मेरे ख्याल से इन्वेस्टर्स को फोकस करना चाहिए जो कंपनी ज्यादातर यूएस मार्केट्स को केटर करती है, क्योंकि वहां से मार्जिन इंक्रीमेंट इंक्रीमेंटल काफी अच्छा आने की उम्मीद है। तो सन फार्मा और टिपिकली अगर आप दूसरी कंपनी सिप्ला की बात करें तो अभी भी मेरे ख्याल से रिस्क रिवॉर्ड काफी अच्छा है। अगर नजरिया थोड़ा सा मीडियम टू लॉन्ग टर्म रखे, ऑफकोर्स बजट में क्या आता है वो क्लियरली स्टॉक स्पेसिफिक रहेगा, बट ऐसा अनुभव आ रहा है कि शायद आर एन डी को लेके अच्छे अनाउंसमेंट्स आएंगे जो सारी ये बड़ी कंपनीज के लिए फायदेमंद रहेंगे।
फार्मा को लेकर ये व्यू। आज एक और कंपनी बाजार में अपना डेब्यू करने जा रही है, वो है एमक्योर फार्मा का लिस्टिंग होगी। लिस्टिंग के बारे में भी आपको हम बताएँगे, लेकिन शरद हमारे सहयोगी तैयार हैं नौ के नवरत्न लेकर। शरद बताइए कहाँ फोकस होगा आज?
जी बिल्कुल, सबसे पहले Q1 numbers की बात करें तो डेल्टा कॉर्प फोकस में रहेगा। Largely weak set of numbers आए हैं, रेवेन्यू 30% गिरा है और वही अगर हम बात करें पैट की तो वहाँ पे 70% का गिरावट आया है। बट याद रखिए बजट में भी जो है बाजार का एक्सपेक्टेशन है कि कुछ रिलैक्सेशंस आ सकते हैं, स्पेशली गेमिंग को लेके, और इंटरेस्टिंगली कंपनी रियल एस्टेट में भी वेंचर की है, तो दो तीन मूविंग फैक्टर्स आ रहे हैं डेल्टा कॉर्प के लिए। एमजीएल, आईजीएल और गुजरात गैस तीनों ही सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के लिए पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो है। यहाँ पे गवर्नमेंट जो है सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी घटा सकती है ऑलमोस्ट 50% से, अभी रेट है 14.4% का, उसको घटा के 5 टू 7% कर सकती है। अब इसका बेनिफिट के कारण प्राइसेस में भी कटौती हो सकती है 5 से लेकर 6 रुपये प्रति केजी पे। और स्पेशली एमजीएल, आईजीएल की बात करें तो इनका टोटल जो सीएनजी वॉल्यूम है वो ऑलमोस्ट 70% से ज़्यादा जो है वॉल्यूम्स देखने मिलते हैं, तो इन दोनों Stocks को और ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा अगर आप गुजरात गैस के साथ कंपेयर करें तो। पिडिलाइट का भी मैनेजमेंट मीट हुआ था शाम को और यहाँ पे तीन अहम बात सामने आती है। सबसे पहला कोर कैटेगरी तो अच्छा करेगा, उसके अलावा जो सीलेंट का प्रोडक्ट है वहाँ पे उनका बुलिश नज़रिया देखने मिल रहा है और कंपनी के बड़े-बड़े प्लान्स हैं कि अगर वो मेजर प्लेयर बनना चाहते हैं स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक्स और ईवी के एडिसिव प्रोडक्ट्स को लेके। आपका रेल विकास निगम भी फोकस में रहेगा, उनको दो ऑर्डर मिले 390 करोड़ के रेलवेज और मेट्रो के, और इंटरेस्टिंगली उन्होंने एमओयू भी साइन किया है जो है आपके तत्वीर के साथ, जहाँ पे मिडिल ईस्ट और अफ्रीका के ऑपरेशंस पे जो है कंपनी फोकस करेगी। केडीडीएल का ऑलमोस्ट 90 करोड़ का शेयर बायबैक अनाउंसमेंट हुआ है, बायबैक प्राइस 3700 रुपीज़ पर शेयर का है, 12% प्रीमियम पे। एचजी इंफ्रा की बात करें तो 465 करोड़ का ईपीसी ऑर्डर आया है सोलर एनर्जी डेवलपमेंट के लिए, तो स्टॉक में आज तेज़ी देखने मिल सकती है। वही जीएमडीसी में थोड़ी सी एडवर्स या नेगेटिव डेवलपमेंट आया है, इनकी कुछ अमेंडमेंट आई है पावर परचेज एग्रीमेंट में गुजरात गवर्नमेंट के साथ, तो उसके कारण जो है कंपनी को एक वन टाइम प्रोविजनल कैपेक्स लेना पड़ेगा 300 करोड़ का लगभग, तो ऑफकोर्स फाइनेंशियल्स में वो इम्पैक्ट करेगा। तो मैंने आपको 7 Stocks तो बता दिए। हमारा आठवां स्टॉक है बिग बोल्ड ब्रोकरेज, यहाँ पे इनक्रेड की रिपोर्ट आई है lti mindtree पे, यहाँ पे अपग्रेड कर दिया एड से, पहले रिड्यूस था और टारगेट प्राइस भी बढ़ गया है 5377 से बढ़ा के 5998 रुपीज़ का कर दिया है। और वो कह रहे हैं कि यूरोपियन यूनियन और एफएससीआई वर्टिकल्स में जो है रिकवरी देखने मिली है, जो बड़े कस्टमर्स हैं वहाँ पे जो है रेवेन्यू ग्रोथ देखने मिल सकती है और जो रिकवरी आ रही है उसके कारण डबल डिजिट ग्रोथ चौथे तिमाही वित्त साल 2025 में देखने मिल सकता है। और हाल ही में जो है अब आईटी अर्निंग्स भी स्टार्ट होने वाले हैं, तो इस स्टॉक को ज़रूर अपने रडार में रखिएगा। हमारा आखिरी स्टॉक हमारा खबर का सेगमेंट है।
यहाँ पे मैक्स एस्टेट्स फोकस में रहने वाला है और यहाँ पे वो अपनी नई गुरुग्राम की रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट लॉन्च करेंगे अगस्त के महीने में और इनका जो चैनल चेक सजेस्ट कर रहा है कि इनकी प्रोजेक्ट ऑलरेडी सोल्ड आउट हो चुकी है। जो अबव मेंशन प्रोजेक्ट है इसमें 50 यूनिट्स है पहले फेज़ में, जिनका 5000 स्क्वायर फीट से ज़्यादा के बड़े अपार्टमेंट साइज़ हैं और इसका जो ग्रॉस डेवलपमेंट वैल्यू आ रहा है यानी कि सेल्स वैल्यू कैलकुलेशन के हिसाब से 625 करोड़ रुपए बैठ रहा है। कंपनी जो है हाल ही में अपनी नोएडा में सेक्टर 128 के प्रोजेक्ट भी लॉन्च करेंगे जो कि पच्चीस हज़ार रुपये प्रति स्क्वायर फीट से ज़्यादा होगा आने वाले महीने में। तो ये स्टॉक को भी जो है ज़रूर अपने रडार में रखिएगा। ये हैं आपके नौ के नवरत्न।
नौ के नवरत्न हो गए, बाजार भी थोड़ी देर में प्री ओपन के लेवल अपने फ्रीज कर देगा, सेटल हो जाएंगे। थोड़ी सी बढ़त पर, मतलब रिकॉर्ड ऊंचाई की फिर से तैयारी आप कर लीजिए। रिकॉर्ड पर बंद हुए हैं, कलर रिकॉर्ड बना है, आज फिर शायद नए रिकॉर्ड पर खुल के अब देखते हैं चाल क्या होती है, लेकिन हल्की सी गेंस पर जरूर खुलने के बाजार संकेत दे रहे हैं। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे।
आरबीएल बैंक, आ, क्योंकि ये काउंटर देखिए जब निचले स्तरों से ऊपर आया तो कुछ ब्रेकआउट के संकेत ज़रूर उसमें दिख रहे थे, पर पिछले दो दिनों में वो पूरी तरीके से मोमेंटम फिजल आउट हो रहा है और आ, आ, जो कैंडल्स हैं वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। कैसे देख रही हैं सोनी आप आरबीएल बैंक को चार्ट्स पे, और क्या यहाँ पे कोई शॉर्ट के मौके बन रहे हैं? क्योंकि ऐसे मार्केट में अगर हेज करके चले तो क्या वो अच्छी रणनीति होगी? आरबीएल बैंक क्या विकल्प हो सकता है?
डेफिनेटली आई थिंक हेज करना चाहिए यहाँ पे बिकॉज मार्केट्स ओवरबॉट है और uh, हम जो देख रहे हैं कि बैंक Nifty में जितना भी एक you know alternate rotational basis पे लार्ज कैप्स हैवी वेट्स आके you know मैंने इंडेक्स को मैनेज कर रहे थे, वो थोड़ा सा फिजल आउट हो रहा है अभी धीरे धीरे। सो यहाँ पे हम आरबीएल बैंक पे देखेंगे 245 पे 200 ईएमए का सपोर्ट है, कल उसने ब्रेक नहीं किया है, आज उसको होल्ड करते हुए नजर आ रहा है। सो शॉर्ट्स यहाँ पे आपको तभी कंसिडर करना चाहिए जब वो 200 ईएमए के सपोर्ट को ब्रेक करता है डिसाइसिवली और उसके नीचे क्लोज देता है, यानी कि 245 के नीचे ही आपको यहाँ पे शॉर्ट्स के मौके मिलेंगे टुवर्ड्स 235 230 के रेंज पे। सो, थोड़ा सा वेट एंड वॉच कीजिए, ऐसा नहीं कि आज के आज ही वो ब्रेक कर सकता है, बट सर्टेनली अगर ब्रेक करता है तो वहां पे वीकनेस, सेलिंग प्रेशर और ज्यादा बढ़ सकता है। इमीडिएट बेसिस पे रेजिस्टेंस यहाँ पे 255 पे है इंट्राडे, अगर उसको क्रॉस कर जाता है तो जो सपोर्ट है 200 ईएमए का वो इंटैक्ट रहेगा, यहाँ से रिवर्सल पैटर्न नजर आ सकता है। सो काफी क्रिटिकल पोजीशन पे है टेक्निकल चार्ट्स पे, वेट एंड वॉच की सलाह रहेगी यहाँ पे।
ठीक है, वेट एंड वॉच की सलाह है। अगर लेवल्स तोड़ता है तो आरबीएल बैंक पे आप नजर रख सकते हैं। पर अंशुल, ऐसे मार्केट में दोनों ही साइड के मौके बन रहे हैं, क्या कोई काउंटर जो कि वीक लग रहा है आपके रेडार पे है, या फिर अभी आप ब्रॉडर मार्केट्स पे ही आपकी नजर है और यहीं पे आप बाई की रणनीतियां अपना रहे हैं?
सर साउंड नहीं आ रहा है?
अंशुल, क्या आपको आवाज आ रही है? ओके राहुल, अगर आप हमारे साथ, अच्छा अंशुल आ, सोनी है हमारे साथ, सोनी से हमने राय ली कि कौन से काउंटर्स जो हैं आरबीएल बैंक खास तौर से क्या उसे हेज करना चाहिए या नहीं। पर चलिए इस बीच प्री सेटल्ड रेट्स जो हैं एक बार आपको वहाँ पे आ, बताते हैं कि Nifty जो है मात्र 26 अंकों के तेजी के साथ शुरुआत की तैयारी कर रहा है। वहीं Nifty बैंक में थोड़े से लाल निशान में शुरुआत की तैयारी है। पर डिम्पी, इस बीच क्या करना चाहिए? ना बड़ा गैप अप ना बड़ा गैप डाउन, फ्लैट शुरुआत करते हुए दिख रहे हैं दोनों ही इंडेक्स। क्या रणनीति होनी चाहिए डिम्पी दोनों में?
देखिए, ऐसे ही रहना चाहिए। 20 पॉइंट, बीस पच्चीस पॉइंट की कोई मतलब नहीं है। अगर आप बी टी एस टी करके भी गए, चले ठीक है, मैंने आपकी बात मान भी ली, तो आपने 20 पॉइंट ऊपर खोल भी दिया Nifty को, तो कोई बहुत बड़ा गेन नहीं आया। 20 पॉइंट तो बी टी एस टी रखने के कॉस्टिंग आ जाती है कई बार तो ठीक। तो फिलहाल मेरे को उसमें कोई एक्साइटमेंट नहीं है। बैंक Nifty के अंदर 40 पॉइंट की गिरावट है, नो एक्साइटमेंट। मेरे को जब तक बावन हज़ार नहीं मिलेगा तब तक मेरा तो इंटरेस्ट ही नहीं जागेगा मार्केट के अंदर। और दूसरा पॉइंट, जब तक मैं चौबीस हज़ार दो सौ या चौबीस हज़ार ना देख लूँ तब तक मेरे पास एंट्री के लेवल्स नहीं है मेरे पास। तो मैंने ये सुबह आपके साथ भी शेयर किए हुए हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं अपने मन में रखता हूँ, आपके सामने वो सारे लेवल्स रख भी रहा हूँ। तो यहाँ पे जब तक अब चौबीस हज़ार पाँच सौ की रेंज डिसाइसिवली पार नहीं होती, क्लोजिंग नहीं मिलेगी, मैं कोई ट्रेड लूँगा नहीं। मैं एक, एक, एक बुल, बुल तो हूँ बट बैठा कॉर्नर में हूँ और मेरे को डिप चाहिए, उस डिप का मैं वेट कर रहा हूँ। डिप सिग्निफिकेंट होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, उसके बाद ही मैं एंट्री कर पाऊँगा। मैं इस तरह के ट्रेड के अंदर एंट्री नहीं कर पाऊँगा। अगर हाँ, जिसके पास ज़्यादा प्रोफेशनल है, एआई का इस्तेमाल कर रहा है या कुछ और सब चीज़ें हैं, वो चाहे तो 20-30 पॉइंट की स्कैल्पिंग कर सकता है। ये ये मार्केट ना one of the best market है स्कैल्पिंग के लिए। 30-30 पॉइंट चुराते जाओ, इससे बेहतर और डिसिप्लिन्ड मार्केट आपको नहीं मिल सकेगा स्कैल्पिंग के लिए, बट स्कैल्पर्स के लिए। ये वैसे के लिए, लीनियर्स के लिए नहीं है जो सीधा लेते हैं और लिए चलते चलते हैं, ऐसा लीनियर्स के लिए नहीं है, स्कैल्पर्स के लिए है जिनको थोड़े थोड़े पॉइंट्स चुराने होते हैं मार्केट्स के अंदर। टिपिकली मेरा नेचर भी थोड़ा स्कैल्पिंग का ही है। बट बाय द वे, आपको एक चीज़ मैं और नोटिस कराता हूँ, रिलायंस इंडस्ट्रीज आज फिर से नौ रुपये गैप के साथ खुल रहा है और एच डी एफ सी छः रुपये गैप डाउन खुल रहा है। तो ये जो Reliance H D F C, Reliance H D F C, ना तुम गिरो ना मैं गिरूं, दोनों बाज़ार को टिकाए रखेंगे। ये कुछ कुछ वैसा ही बाज़ार के अंदर चल रहा है और मैं आपको कई दिनों से नोटिस करा रहा हूँ कि दोनों बड़े पिलर्स हैं मार्केट के अंदर, ये ना गिरने देंगे ना चलने देंगे। ये खुद एक दिन वो चलता है, एक दिन वो चलता है, एक दिन वो चलता है, एक दिन वो चलता है। ये बाज़ार को किसी तरह से मैनेज करने का काम बहुत ही ब्यूटीफुली ये दोनों शेयर्स ने मिलके अच्छे से कर रहे हैं और 85 परसेंट, एटी फोर परसेंट पे F I long positions enjoy हो रही है। खैर एनी हाउ, आप कुछ कुछ Stocks पे ध्यान रखिएगा। मैं फिर से बता देता हूँ, आज मेरी नज़र फिर से शुगर वाले Stocks पर है। आ, मेरे पास एक सोर्स बेस्ड इंफॉर्मेशन है, मैं डिस्क्लोजर के साथ आपको बोल देता हूँ। मैंने अपने कमोडिटी के हेड से भी बातचीत की विश्वमोहन से, वो भी ये कह रहे हैं कि हाँ twenty thirty percent relaxation in sugar exports आ सकती है। तो अगर ऐसा होता है तो शुगर के आज तीन Stocks मैंने आपके लिए निकाले हैं, द्वारकेश, बजाज हिंदुस्तान और एक रेणुका शुगर। इन तीनों पे ध्यान रखिएगा। बलरामपुर नहीं, थोड़ा एफ का शेयर है, उसके अंदर अलग तरीके की पोजीशंस बनती है। तो तीन कैश के Stocks मैंने आपको बताएँ, ज़रूर ज़रूर नोटिस करने का ध्यान रखिएगा। और जो बड़े शेयर है, इसके अलावा मैंने एक शेयर और भी निकाल रखा है, पहले बाजार खुल जाए उसके बाद वो मैं शेयर आपके सामने और रखूँगा। इस बीच जो आज जिन शेयर्स के अंदर शुरुआती बढ़त मिलेगी मैं जल्दी से वो आपको बता देता हूँ ताकि पीसर उसको फायर करके दिखा पाए। मारुति आज फिर से एक परसेंट गैप के साथ खुलेगा। अदानी पोर्ट, ONGC आधा आधा परसेंट गैप के साथ खुलने जा रहे हैं। जो शेयर कमजोर खुलेगा उसमें JSW steel, एक्सेस और HDFC bank है, इनफैक्ट कोटक बैंक भी है। तो इन सब में जो गिरावट है वो भी आधे आधे परसेंट की है। तो कोई भी बड़ा शेयर एक परसेंट ऊपर एक परसेंट नीचे नहीं खुल रहा। बाजार पूरी तरह से एक लीनियर एक, एक रेंज में फंस के रह गया है और उसी रेंज का आप एग्जाम्पल देख पा रहे हैं, थोड़े से गैप के साथ खुले वापस से दस पॉइंट नीचे। और मेरे को आज लगता है कि बामुश्किल से सौ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का गैप मिल भी जाए, मतलब दो सौ पॉइंट का स्विंग भी मिल जाए, ये भी बहुत बड़ी बात हो जाएगी। खैर बैंक Nifty इस बीच थोड़ा सा सौ पॉइंट गिरावट के साथ है, लेकिन मैंने कहा है कि जब तक मेरे को बावन हज़ार या उसके जस्ट नीचे बैंक Nifty नहीं मिलेगी, मेरा तो कन्विक्शन ही नहीं जागेगा, मैं तो बाई ही नहीं कर पाता। ये मेरी कमज़ोरी समझ लीजिए या जैसे मर्जी समझ लीजिए, आपको जैसे ठीक लगता हो। मेरे को तो रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा चाहिए, जब तक रिस्क रिवॉर्ड अच्छा नहीं आएगा कोई ट्रेड होगा नहीं हमसे। आप मिड कैप और स्मॉल कैप के इंडाइसेस दिखा दीजिए, वो थोड़ा ठीक है। बाजार क्योंकि ऑल टाइम हाई बना रहा है, बनाने के बाद लाल निशान में भी आ रहा है और टिपिकली इसका नेचर भी है। और आप दो पॉइंट पाँच पॉइंट को ना देखिए, आप ये बात फील करके रखिए कि आप ऑल टाइम हाई पे भी चल रहे हैं। सौ पॉइंट गिर जाएंगे ना तब भी ये फीलिंग को हटाना नहीं कि आप ऑल टाइम हाई पे हो। दो सौ पॉइंट गिर जाओगे तब भी फीलिंग को हटाना नहीं। आपको चौबीस हज़ार जब दिखेगा ना तब आपकी फीलिंग आनी चाहिए मन में कि हम ऑल टाइम हाई से कितना नीचे आए। तब तक स्प्रिंग की तरह मार्केट है, जितना नीचे दबाओगे उतनी स्पीड से ऊपर वापस आ सकता है। डेढ़ सौ पॉइंट नीचे आ चुका है बैंक Nifty. और बैंकिंग काउंटर्स मैंने आपको ऑलरेडी सुबह सुबह ही नोटिस करा दिए थे कि जो वीक काउंटर्स हैं उसमें से एक्सेस, HDFC, कोटक, ये तीनों का तीनों प्रेशर बनाने का काम कर रहे हैं। तीनों के बड़ी वेटेज है मार्केट के अंदर। रिलायंस इंडस्ट्रीज आज नौ दस रुपये ऊपर खुला था, अभी सिर्फ पाँच रुपये ऊपर है। देखते हैं क्या करेगा। इंडिया विक्स साढ़े चौदह तक आ गए, देखिए खिसक खिसक के। पंद्रह के बाद मेरा कंसर्न जगेगा और मैं पंद्रह के बाद इंडिया विक्स को इंपॉर्टेंस देना शुरू कर दूंगा और मेरे को लगेगा जब इंडिया विक्स बढ़ेगा तो बाजार को धीरे धीरे करके काटेगा, धीरे धीरे करके छोड़ा नीचे भेजेगा ये। लेकिन जब तक पंद्रह पार होगा नहीं, मैं इंडिया विक्स को भी किसी भी तरह का कोई भी ट्रेड इसमें मैं देखूंगा नहीं। शुगर वाले Stocks ध्यान रखने वाले होंगे आज के, ज़्यादातर शुगर वाले Stocks पे आप नजर रखिएगा।
थोड़े बहुत केमिकल शेयर्स अंशुल बता रहे हैं तो आप उस पर भी ध्यान रखिएगा। मेरी नज़र में जो केमिकल Stocks हैं वो तो खैर नहीं चल रहे हैं। आगे बढ़ जाते हैं, मैं जरा आ जाता हूँ Nifty के अलावा जो टॉप हंड्रेड है, हीट मैप भी दिखाई जरा एक बार, उसके अंदर भी जैसे हंड्रेड में आपको दिखेगा I R F C, ये सवा परसेंट ऊपर है। हेवल्स आज सोनी पटनायक की कॉल थी, वो करीब एक परसेंट ऊपर है। एक बार एम एंड एम भी दिखाना स्क्रीन पर, अच्छा M and M heat map ही आ रहा है, बाद में देख लेंगे। तो आप ऑटो काउंटर्स मेरे को स्क्रीन पे दिख रहे हैं, इसलिए मैं एम एंड एम थोड़ा देखना चाहता था। आयशर मोटर आपको आधा परसेंट ऊपर है, मारुति के अंदर डेढ़ परसेंट का इजाफा है, अब आ चुका है डेढ़ परसेंट। एक ये दो शेयर हैं ग्रासिम और मारुति जिनके पास परसेंटेज में एक परसेंट है, ये तो किसी के पास नहीं है। एम एंड एम आपको बिल्कुल कॉर्नर में दिख रहा है, साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है। ये आज सोनी का शेयर था, आई होप कि ये थोड़ा स्टॉप लॉस भी कटा होगा सुबह सुबह अगर एम एंड एम आप देख रहे होंगे तो। ब्रिटानिया और बिंदो फार्मा भी दिखाना एक बार, स्पीड से दिखाओ। ब्रिटानिया और बिंदो फार्मा, फिर सृष्टि आपको छोटे मझोले शेयर्स के बारे में बता देगी। ब्रिटानिया और बिंदो फार्मा चौंतीस रुपये पर राहुल जी की कॉल थी। और बिंदो फार्मा, औरो फार्मा फ्लैट है। अंशुल सर के ट्रेड दिखाओ, जयंत एग्रो, जयंत एग्रो और मयूर यूनिकॉटस, जयंत एग्रो और मयूर यूनिकॉटस, एक बार जरा वो भी दिखा देना, जल्दी स्पीड से दिखाइए प्रोड्यूसर साहब। जयंत एग्रो पाँच रुपये ऊपर डेढ़ परसेंट, और एक मयूर के नाम से M A U, yes Mayur Uniquoters, ये भी पाँच रुपये ऊपर है। तो अंशुल जैन के दोनों शेयर्स चल रहे हैं। अब आपको छोटे छोटे मझोले शेयर्स का भी रूबरू करा देते हैं, फिर हम ट्रेड देना शुरू करेंगे। सृष्टि।
ठीक है, तो अगर आ, बात करें आ, कुछ एक काउंटर्स की आ, जो कि ब्रॉडर मार्केट्स में से अच्छा जोश दिखा रहे हैं, तो उनमें चोलामंडलम फाइनेंस यहाँ पे आप नजर रखिए। देखिए सात परसेंट की तेजी इस काउंटर में दिख रही है। रियल एस्टेट वाले जो प्लेज हैं उनमें एक अच्छा एक्शन है जिसमें हेमिस्फेयर प्रॉपर्टीज लीड कर रहा है, छह परसेंट की यहाँ पे तेजी है। इसके अलावा बात करें तो कोई बहुत एवलॉन टेक एक काउंटर है जहां पे चार परसेंट की तेजी है और जितने भी डिफेंस से जुड़े प्लेस थे आ, कल जो न्यूक्लियर को लेकर डेवलपमेंट्स हो रही थी उसमें से एक काउंटर है वालचंद नगर इंडस्ट्रीज, आज फिर से पाँच परसेंट का यहाँ पे अपर सर्किट हम लगते हुए देख रहे हैं। इसके अलावा कुछ रेलवे काउंटर्स जैसे कि रेल विकास निगम, यहाँ पे भी जो है हम देख पा रहे हैं कि अच्छा एक्शन है। आ, रेलवे काउंटर्स में जो जोश है वो बरकरार है, पर फिलहाल अगर इंडेक्स की बात करें तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट जो है इंडेक्स के फ्रंट पे नहीं दिख रहा है। अब बात कर ले कुछ ऐसे काउंटर्स की जहां पे गिरावट देख पा रहे हैं हम ब्रॉडर मार्केट स्पेस में से, तो इसमें शक्ति पंप्स ये थोड़ा सा करेक्ट होता हुआ नजर आया है, पर लार्ज कैप स्पेस में एम एन एम पे आप ध्यान रखिए। हालांकि कोई खबर तो नहीं है फिलहाल, आ, पर जिस तरीके से टाटा मोटर्स का इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में और साथ ही मारुति सुजुकी का हाइब्रिड्स में आगे ग्रोथ की उम्मीद जताई जा रही है, ऐसे में एम एन एम को थोड़ा सा आ, आगे टेक्नोलॉजीज़ को, ये दोनों ही टेक्नोलॉजीज़ को अच्छी तरीके से पुश करना होगा, ऐसा कुछ ब्रोकरेजेस ने हाईलाइट किया है। शायद उसका एक सेंटिमेंटल इम्पैक्ट इस पे ज़रूर आते हुए हम देख पा रहे होंगे।
राष्ट्रीय फर्टिलाइजर केमिकल्स और साथ ही मद्रास फर्टिलाइजर केमिकल, ये जितने भी केमिकल से और फर्टिलाइजर से जुड़े स्पेस है, कल भी इनमें थोड़ा सा करेक्शन हुआ था, आज भी ये थोड़ी गिरावट का शिकार हो रहे हैं। पर ऑल इन ऑल अगर हम देखें तो इंडेक्स में आज बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट फिलहाल देखने को नहीं मिल रही है, पर जी हाँ, कुछ लार्ज कैप काउंटर ज़रूर हैं जो कि ऊपरी स्तरों से करेक्ट ज़रूर हो रहे हैं। अभिषेक।
तो आज फिर से हम देख रहे हैं कि बैंकों में कमजोरी बढ़ रही है, पौने तीन सौ अंक नीचे है Nifty बैंक, बावन हजार दो सौ पचास के आसपास है। लेकिन सबसे ज्यादा चढ़ने वाला शेयर भी Nifty में ऑटो का है, सबसे ज्यादा गिरने वाला शेयर भी ऑटो का ही है Nifty में। आ, मारुति का गेन, एमएनएम का पेन, ये साफ-साफ हम देख रहे हैं आज के सत्र में। लेकिन चलिए एक्सपर्ट्स के पास चलते हैं और ये समझते हैं कि आ, इस बाजार में हालाँकि अभी भी 24,400 को आप देखिए Nifty होल्ड करने की बखूबी कोशिश कर रहा है। ओपनिंग ट्रेड लेते हैं। सोनी, शुरुआत आपसे करेंगे, बताइए क्या आपने आइडेंटिफाई किया है बाजार में ओपनिंग ट्रेड के लिए, और जरा ये भी बताइएगा कि एमएनएम अब क्या करें इसमें।
देखिए एमएनएम तो आई थिंक न्यूज का इम्पैक्ट मुझे भी नहीं अभी तक आया है कुछ भी। सो ये डेटा के अनुसार ऑब्वियसली वो एक अच्छा क्लोज भी कर दिया था, बट एक सरप्राइज गैप डाउन ओपनिंग किया है, स्टॉप लॉस के हिट होने के साथ ही ओपन किया है। सो थोड़ा सा यहाँ पे पोजीशन एग्जिट कर जाना चाहिए, बिकॉज ऑब्वियसली वो स्टॉप लॉस को सपोर्ट को ब्रेक करते हुए ओपन किया है। सो डेटा फर्दर स्टेबल होने तक इंतजार करना यहाँ पे बेटर है। एंड एक बार न्यूज का कोई भी अगर सेंटिमेंटल इम्पैक्ट है तो वहाँ तक एक बार स्टेबलाइज हो जाना, यहाँ पे ब्रॉड आउटलुक स्टेबल होना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। ओपनिंग ट्रेड पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे मुझे लगता है कि थोड़ा सा आज फार्मा पे फोकस करना चाहिए, बिकॉज अगर मार्केट्स थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग नजारा दिखाएगा तो डिफेंसिव काउंटर पे फार्मा यहाँ पे आ सकता है। सो टॉरेंट फार्मा यहाँ पे अच्छा लग रहा है। Two nine four zero stop loss intraday के लिए आप होल्ड कर सकते हैं। ऊपर का यहाँ पे टारगेट रहेगा 2980, 2990 की रेंज पे।
ठीक है, 2980, 2990 के रेंज में ये टॉरेंट फार्मा, फार्मा पर कन्विक्शन बरकरार है। टॉरेंट फार्मा ठीक ठाक है, बढ़िया बढ़िया स्टॉक है, बढ़िया से चला भी है ये। ये आपके लिए सोनी जी की तरफ से। अंशुल जी, आपको क्या मिला है बाजार में, कहाँ लॉन्ग जाएँ?
देखिए अभिषेक जी, पहला काउंटर इंडिया सीमेंट का दूँगा। लास्ट टाइम जब ओपनिंग ट्रेड में बाय दिया था तो इंटरडे में चौदह परसेंट चला था, उसके बाद से सात दिन से एकदम टाइट रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है, वापस से फ्रेश ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है। टू एटी सिक्स में इसको बाई करना चाहिए। स्टॉप लॉस समवेयर अराउंड 279 का बनेगा और ऊपर में इमीडिएट स्विंग हाई तीन सौ सात रुपए नब्बे पैसा है, वो टारगेट रहेगा। लेकिन ये टारगेट मोस्ट लाइकली कल से परसों तक के सेशन में अचीव होगा। इंट्राडे का ले रहे हैं तो 295 का टारगेट रहेगा, बट हाई लाइकली है कि तीन सौ सात रुपए नब्बे पैसा ले सकता है। दूसरा कैश का काउंटर रहेगा रिफेक्स, यहाँ पे एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न बना है, छह दिन का फ्लैग है, इसको करंट मार्केट प्राइस 223 पे बाई करना चाहिए। आज का लो 213 ये स्टॉप लॉस बनेगा और टारगेट रहेगा 251। और एक कोइंसिडेंस है कि आज इसका अपर सर्किट भी 251 पे है, लेकिन प्रोबेबली टारगेट एक से दो दिन में होगा, तो 251 के टारगेट के साथ रिफेक्स को भी बाई करना चाहिए।
ठीक है, इंडिया सीमेंट इसके लिए तीन सौ सात रुपए का आपको टारगेट लगा के चलना है। अंशु जी, दूसरा शेयर आपने कौन सा बोला, एक बार फिर से रिपीट कर देंगे फटाफट। अंशु जी, दूसरा शेयर आपका कौन सा था? ऑडियो शायद डिस्कनेक्ट हुआ है, कोई बात नहीं, अंशु जी से फिर से पूछ लेंगे। एक शेयर जिस पर आपसे सोनी जी व्यू चाहेंगे, जरा उस पर आप बता दीजिए करना क्या है। ओमैक्स, हालांकि रियल एस्टेट में छोटा प्लेयर है, लेकिन एक्सपेंशन वाले मोड में है ओमैक्स के इनके। चार्ट्स क्या संकेत दे रहे हैं ओमैक्स के? डेढ़ सौ रुपए के आसपास के भाव धीरे धीरे इसके पहुंचते हुए दिख रहे थे और हम देख रहे हैं कि आज अच्छी ओपनिंग के बाद फिर से शेयर दिखे नीचे आ गया है। ओमैक्स कैसा लग रहा है आपको?
अभिषेक जी, यहाँ पे टेक्निकल चार्ट्स पे प्रॉफिट बुकिंग नजर आ रहा है, थोड़ा सा टुवर्ड्स 130 एक बार टेस्ट कर सकता है। वही एक सपोर्ट है बिकॉज उसके ऊपर ही हमने देखा था कि वो एक गैप अप और ब्रेकडाउन किया था, सॉरी ब्रेकआउट दिया था। सो यहाँ पे 130 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। uh, जब तक 130 होल्ड करता है स्टॉक यहाँ से एक रेंज में सीमित रह सकता है 130 से लेकर 145-50 के रेंज में। So either side of the range break पे ही आपको एक फर्दर ट्रेंड का यहाँ पे पता चल सकता है।
ये व्यू आपके लिए। अविनाश जी, आपसे भी सर एक सेक्टर पर व्यू चाहेंगे, या वो है रेलवे का। थोड़ी थोड़ी सी देखिए प्रॉफिट टेकिंग हमने देखी थी पिछले सत्र में, लेकिन जो ही, क्योंकि नहीं ऐसा लगता है कि कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं कि जो बस इंतजार में है कि एक ट्रिगर आ जाए हम चलें, उसमें से रेलवे भी है। आरवीएनएल आज फिर से छह सात परसेंट ऊपर ये शेयर दिख रहा है। रेलवे में थोड़ा सा पिक एंड चूज वाला क्या लगता है आपको कि मामला हो गया है क्या? और आ, सही स्टॉक्स जहां जो अभी सही भाव पर है वैल्यूएशन के हिसाब से भी, आपके हिसाब से वो कौन से स्टॉक्स हैं सर?
नहीं, इनफैक्ट देखिए मुझे लगता है कि रेलवेज में आपको बहुत सिलेक्टिव रहना है क्योंकि काफी लंबी तेजी हो चुकी है, अभी वैल्यूएशंस सस्ते बिल्कुल नहीं है। और यहाँ पे अगर आपको पोजीशन लेनी है तो कम से कम 12-18 महीने का व्यू लेके काम करिए, क्योंकि देखिए बजट में तो रेलवे सेक्टर को लेके एक्सपेक्टेशंस है कि बड़े अनाउंसमेंट्स होंगे। लेकिन मुझे लगता है कि इसमें से जो एक दो जो कंपनियाँ हैं, एक तो मैं समझता हूँ कि टेक्समैको रेल जो वैगन बनाती है, सारे वैगन कंपनीज के स्टॉक अगर आप देखें, टीटागढ़ या टिपिकली you know दूसरे जो कंपनीज है जो यहाँ पे जुपिटर वैगन्स है, इनके शेयर प्राइसेस काफी सिग्निफिकेंटली बढ़े हैं। लेकिन अगर हम टेक्समैको रेल की बात करें तो काफी स्लो मूवर स्टॉक है। अभी भी मुझे लगता है कि सवा तीन सौ, तीन सौ तीस का एक फेयर वैल्यू बन सकता है, again slightly medium term view लेके। और दूसरा जो you know company हमको पसंद है, जिसको कल ऑर्डर्स भी मिले हैं, वो राइट्स है। मेरे ख्याल से देखिए राइट्स एक ऐसी कंपनी है जो रेलवे से काफी वेल कनेक्टेड है, काफी नए प्लेटफॉर्म्स और नए you know stations बनाने का कॉन्ट्रैक्ट भी इनको मिला है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि यहाँ पे भी अगर कोई थोड़ी बहुत करेक्शन आती है तो खरीदने के मौके आपको समझने चाहिए, लेकिन बहुत सिलेक्टिव रहिए क्योंकि ऑलरेडी ओवर हाइप सेक्टर है और यहाँ पे आपको पैसा अगर लगाना है तो सिलेक्टिव रहिए और कम से कम साल डेढ़ साल का नजरिया रखिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि ऑलरेडी काफी लंबी तेजी ऑलरेडी इन स्टॉक्स में हो चुकी है।
हम्म। ठीक है, तो आपको थोड़ा थोड़ा सेक्टर स्पेसिफिक ध्यान रखना है और आपको ये भी चीज़ का ध्यान रखना है कि कौन सा शेयर कितना चला हुआ है। तो उसके लिए आप ET Now Swadesh देखते रहिए, आपको कुछ बढ़िया बढ़िया शेयर हम ढूंढ ढूंढ के निकालते हैं आपके लिए। आज मैंने आपको शुगर सेक्टर के बारे में बताया था, तीन शेयर नोटिस करवाए थे। एक बार जरा तीनों का हालचाल पहले दिखा दो, फिर मैं आपके एक शेयर और अंशुल जैन से पूछूँगा। वो टिपिकली ब्रेकआउट है डेली चार्ट पर। मैंने अभी उसका चार्ट देखा, फिर मैंने थोड़ी रिसर्च करनी थी वो भी कर ली, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। लेकिन पहले जरा तीन शुगर वाली कंपनीज दिखाओ, ये नहीं, पहले तीन शुगर वाली कंपनीज आप दिखाओ। पहले दिखाओ द्वारकेश, दूसरा दिखाओ रेणुका, तीसरा दिखाओ, पहले दिखाओ द्वारकेश, रेणुका और बजाज हिंदुस्तान। ये तीन शेयर मैंने आपको बाजार खुलने से पहले ही बताए थे कि इन शुगर वाले शेयर्स पे ध्यान रखना। दो शेयर तब तक मेरे को हरे निशान में दिखे, रेणुका और दिखा दो, रेणुका भी हरे निशान में। तो तीनों के तीनों शेयर कैश के अभी तक हरे निशान में, जबकि Nifty के अंदर इस समय पंद्रह पॉइंट की गिरावट है और बैंक Nifty पचास पॉइंट नीचे है। ध्यान रखिएगा, शुगर वाली कंपनीज के अंदर ये बज़ मार्केट के अंदर बहुत ज़ोर से चल रहा है कि उनको थर्टी परसेंट का रिलैक्सेशन हो सकता है। अब एक शेयर जो मैंने अपने चार्ट ड्रॉ कर रखे हैं उस पर जरा देख के आइए। ये कंपनी आ, मैं आपको बता देता हूँ, मैं कोई भी चीज़ छुपाने वालों में से नहीं हूँ। तो मेरे को एक्चुअली किसी ने भेजी है कंपनी इसके पढ़ने के लिए, तो मैंने ये कंपनी के बारे में पढ़ा तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। ये एक्चुअली एक्सट्रैक्ट्स वगैरह निकालती है फूलों से और ये चाय के बिजनेस के अंदर भी है कंपनी। चौरानवे हज़ार का वॉल्यूम इसके अंदर आ चुका है, यानी कि एक लाख का वॉल्यूम है। टिपिकली इसका ब्रेकआउट है। अब आप मेरी स्क्रीन दिखाएंगे तो आपको दिखेगा, अंशुल जैन आप जरा देखिएगा, एवीटी नेचुरल के नाम से कंपनी है। फिर मैंने इसका मार्केट कैप चेक किया, तेरह सौ करोड़ का मार्केट कैप है।
फिर मैंने ये चेक किया कि भाई इस पर डेट कितना है, तो डेट देख के मेरे को लगा डेट तो इस पर सिर्फ बयालीस करोड़ रुपए का है, वो भी वर्किंग हो सकती है। और ये मैंने जब इस चार्ट चेक किया तो मेरे को इसका टिपिकली ब्रेकआउट लगा है डेली चार्ट पर। आप देखेंगे क्या ब्यूटीफुल सा इसके अंदर एक बेस बना हुआ है और उसके बाद का ये चार्ट, ये ब्रेकआउट चार्ट है जिसको हम कहते हैं, ये बढ़िया मूवमेंट दे सकता है। सर ये मेरे हिसाब से जाना चाहिए पहले कम से कम सौ रुपया जा सकता है सर। एवीटी नेचुरल प्रोडक्ट, हम सब कुछ आपके सामने ढूंढ रहे हैं सर।
जी इसमें पाँच हफ्ते का इनसाइड बार था जहाँ से ब्रेकआउट आया है और वीकली चार्ट पे ओपन लो है, आज डेली पे भी ओपन लो है, तो ये टिपिकल वही पैटर्न है जो मैं अपने क्लाइंट्स को बाई रिकमेंड करता हूँ। नब्बे रुपए अस्सी पैसे के ऊपर ब्रेकआउट कंफर्म्ड है, यहाँ से इमीडिएट टारगेट एक सौ पांच रुपए के आसपास बनता है जो तीन मई दो हज़ार चौबीस का हाई था और वो निकलता है तो उसके बाद से तेजी और कंटिन्यू होगी। तो स्टॉक को बिल्कुल करंट मार्केट प्राइस से बाई करना चाहिए। क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस आज का लो बनेगा जो अट्ठासी रुपीज है।
चाहिए 105 तक का आपका टारगेट दे रहे हैं, हालांकि मेरा इतना बड़ा टारगेट नहीं, मैं तो सिर्फ सौ रुपये ही देखना चाहता हूँ इसको। और ये करीब अभी साढ़े पाँच से छः परसेंट ये शेयर ऊपर आके इस समय आपकी स्क्रीन पर काम कर रहा है। मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ, पूरा बाज़ार खरीदा नहीं जाएगा, पूरा बाज़ार बेचा नहीं जाएगा। आप अच्छे अच्छे शेयर पकड़ के चलो। आप ये बात मान लो कि मेरे को 10 तारीख से लेकर 23 तारीख के बीच में कोई भी ऐसा ऐरा गैरा इधर उधर का शेयर पकड़ना ही नहीं है। मेरे को साफ सुथरा neat and clean budget oriented stocks देखना है। इस 10 दिन में आपको ऐसे भतेरे शेयर मिल जाएंगे जहां पर आपको बढ़िया ट्रेड मिल जाएगा। ये आपके लिए मैंने एक शेयर ढूंढ के रखा था, मैंने अंशुल जी से पता किया, ऑलमोस्ट अब ये करीब सात परसेंट ऊपर भी आ चुका है। अजीत मिश्रा भी हमारे मेहमान हैं, आप इसका भरपूर फ़ायदा लीजिए और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सौ रुपये तक का टारगेट भी इजीली मिल जाना चाहिए। ये मैंने चार्ट भी आपके सामने डाला है और कोई भी चीज़ मैं पीछे पीछे नहीं कर रहा, आपके सामने मैंने चार्ट दिखाए, आपके सामने मैंने डिलीवरी का वॉल्यूम सब कुछ चेक करने कराने के बाद सब कुछ जब मेरे को लगा ठीक है फिर आपके सामने रखा। अजीत मिश्रा मेरे साथ जुड़ चुके हैं। अजीत सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। सर एक बार आपकी जरा रीडिंग, आप इस समय मार्केट को कैसे देख रहे हैं और आपके share sir?
Good morning Dimpy. So Dimpy देखिए मार्केट में एक बहुत क्लियर ट्रेंड नजर आ रहा है जो कि आप रोटेशनल बेसिस पे इंडेक्स मेजर्स को देख रहे हैं, जो कि मार्केट को ना केवल हेल्प कर रहा है सस्टेन करने में ड्यूरिंग कंसोलिडेशन। तो ज्यादातर आपने जो भी करेक्शन देखी है हाल फिलहाल में वो सारी टाइम वाइज करेक्शन देखी है। टाइम वाइज करेक्शन मींस जहां पे कि Nifty ने कुछ भी नहीं किया है, छोटी सी रेंज में रहा और उसके बाद फिर अप मूव कंटिन्यू। कल का सेशन कहीं ना कहीं कुछ ऐसा ही था कि जब आ, बाकी सबने अपना काम कर दिया तो कल ऑटो मेजर्स में मारुति ने और एफएमसीजी में आईटीसी उन्होंने इंडेक्स को एक्सटेंड किया। बट क्या ये आउटराइटली बुलिश मार्केट है? मैं कहूंगा थोड़ा सा यहाँ पे मुझे स्ट्रेच लग रहा है बाजार।
चौबीस हजार पाँच सौ से लेकर पाँच सौ पचास का जोन मेरे हिसाब से ये की हर्डल है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपको यहाँ पे आउटराइटली शॉर्ट करना है। अभी भी मार्केट बाय ऑन डिप्स है, वो एक रेजिस्टेंस है, वो शायद निकल जाए, मार्केट उसको ओवरकम कर दे, वो एक पॉसिबिलिटी है। तो as of now but chase नहीं करना है when it comes to the index. मेरे हिसाब से आपको इंट्राडे में कोई डिप मिलता है चौबीस तीन सौ के पास तो आपको इंडेक्स को लॉन्ग के लिए देखना चाहिए, अदरवाइज आप स्टॉक स्पेसिफिक रहिए। बैंकिंग कंपैरेटिवली वीकर पिक्चर है तो बैंकिंग से मैं कहूँगा थोड़ा सा फॉर टाइम बीइंग दूर रहें। स्टॉक स्पेसिफिक अब बात करते हैं तो पहला नाम होगा अपनी दी IT majors TCS का। देखिए अर्निंग की शुरुआत होने वाली है तो ज्यादा एग्रेसिव यहाँ पे भी ना हो। चार हजार वाली कॉल जो करीब 87 88 के अराउंड ट्रेड कर रही है, इसको आप लॉन्ग कर सकते हैं 78 के एक स्टॉप लॉस के साथ 110 तक के टारगेट्स के लिए। दूसरा नाम होगा from the auto space Hero MotoCorp का। यहाँ पे भी ज्यादातर आपने देखा है कि टाइम वाइज करेक्शन हुई है, प्राइस वाइज कुछ खास रिट्रेसमेंट नहीं हुई है, शॉर्ट टर्म एवरेजेस के ऊपर एक बेस फॉर्म किया है और वहाँ से आज कंटिन्यूशन का मूव दिख रहा है। तो रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे भी फेवरेबल है, ट्रिपल फाइव जीरो के स्टॉक के साथ फिफ्टी सेवन नाइनटी तक के टारगेट्स के लिए heromoto को भी आप लॉन्ग कर सकते
heromoto भी आपके लिस्ट में आज ऑटो Stocks काफ़ी आए हैं, मैडम भी दिया सोनी ने, हालाँकि वो थोड़ा नहीं चल पाया, लेकिन आप heromoto नोटिस करा रहे हैं, मारुति कल से चल रहा है, वजह आप सबको पता ही है। तो ऑटो Stocks और ऑटो एंसिलरीज पे भी ध्यान रखना, हाँ ऐसा नहीं कि सिर्फ ऑटो ही जाए, जैसे कि हमने सुबह ऐसा ही इंडिया आपके और हमने रखा था। साढ़े सात से आठ परसेंट की तेज़ी के साथ एवीटी नेचुरल प्रोडक्ट्स अभी भी डेज हाई के आसपास ही खड़ा है, करीब करीब पचानवे रुपये का भाव आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैंने चार्ट के जरिए दिखाया। थोड़ी देर पहले इसने 96 का हाई भी टेस्ट किया हुआ है, तो ये शेयर एक अच्छा मोमेंटम वाला शेयर है। अजीत सर, अभी आप भी कह रहे हो कि एक डिप आना चाहिए, डिप आ क्यों नहीं रहा है? कितना देर और इंतजार करना पड़ेगा, आएगा भी कि नहीं आएगा? ये डिप आता तो है नहीं, हम भी बोल रहे हैं, आप भी बोल रहे हैं, सारे लोग बोल रहे हैं, जब सभी लोग बोल रहे हैं तो डिप आता क्यों नहीं है?
हैं। देखिए जब जैसे कि हमने बात भी की ना कि कोई ना कोई एक रेस्क्यू करने के लिए आ जाता है। जैसे कि अगर आपने नोटिस किया होगा जिस दिन रिलायंस ऊपर होगा तो उस दिन infosys और दूसरे you know IT major या एचडीएफसी को नीचे रखा जाता है। और फिर उसके बाद जब भी आप देखते हैं कि एचडीएफसी में रिकवरी आ रही है तो जैसे आज रिलायंस वाला बैकफुट पे है, infosys और टीसीएस आपके पॉजिटिव टोन में, तो ये एक रीजन है जिसकी वजह से हम प्राइस वाइज बिल्कुल भी करेक्शन देख नहीं रहे हैं। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने डिसिप्लिन को खो दें। uh, मुझे रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना है। मेरा रिस्क रिवॉर्ड ये कहता है कि भाई मेरे को अगर 550 के पास रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, एक डिसाइसिव रेजिस्टेंस नजर आ रहा है बेस्ड ऑन एक्सटेंशन, तो मेरा रिस्क रिवॉर्ड करंट लेवल्स में फेवरेबल नहीं है। वो तभी फेवरेबल होगा जब मैं चौबीस तीन सौ के पास खरीदूँगा चौबीस दो सौ के स्टॉप लॉस के साथ, बिकॉज मेरा वन इस टू टू का तभी रिस्क रिवॉर्ड होगा। तो कभी कभार ठीक है कि अपॉर्चुनिटी अगर आप नहीं कर रहे हैं तो इट डजंट मीन कि आप लूज कर रहे हैं कुछ। स्टॉक स्पेसिफिक रहिए इन द मीन वाइल, इंडेक्स को वेट एंड वॉच पे ही बेटर है।
वेट एंड वॉच की रणनीति अपनाएँ, स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भरपूर है। और इस बीच देखिए अगर आप एमएनएम को देखेंगे तो यहाँ पे चार परसेंट से ज़्यादा की गिरावट है। आ, खबर तो यही थी कि कंपनी ने अपनी जो फ्लैगशिप मॉडल है X U V seven double O उसके प्राइस कट किए हैं, साथ ही सबसे जो टॉप एंड मॉडल है उसके प्राइस कट कंपनी ने किए हैं। पर अब ब्रोकरेजेस का ये कहना है कि जो प्राइस कट है वो अन्य कंपनीज ने जो अभी तक प्राइस कट अनाउंस किए हैं उससे ज़्यादा है और इससे एमएनएम के नंबर्स पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। और साथ ही एक्सिस कैपिटल की रिपोर्ट भी है जिनका मानना है कि ओवरऑल नंबर्स को जो है इससे नुकसान हो सकता है। और आप देखिए स्टॉक में निचले स्तरों से कोई रिकवरी भी नहीं है खास। हालाँकि सोनी की कॉल यहाँ पे ज़रूर थी, उन्होंने राय भी दी, अपडेट भी दिया कि यहाँ पे एक बार के लिए फ़िलहाल निकल जाना चाहिए। पर एक बार अंशुल आपसे समझना चाहेंगे इम्पॉर्टेंट लेवल्स कौन से हैं एमएनएम के लिए, अगर आप वो हाईलाइट कर पाएँ तो बस।
सृष्टि जी, एमएनएम बिल्कुल 20 डे मूविंग एवरेज पे आके खड़ा हुआ है और वहीं पे स्विंग लो भी है, तो 2770 इसका लास्ट लाइन ऑफ सपोर्ट है। 27.7 टूटता है तो फिर यहाँ पे 50 डे मूविंग एवरेज 2600 के आसपास है, वहाँ तक ही डाउन साइड ट्रिगर होती हुई दिखेगी। स्टॉक थोड़ा सा वीक लग रहा है, स्ट्रक्चर पे ब्रेकआउट आया था जो फेल हुआ है, तो लॉन्ग्स पे ट्रैप है, तो हाई लाइकली है कि ये छब्बीस सौ रुपए 50 डे मूविंग एवरेज नीचे टेस्ट कर सकता है।
इस बीच जो एक काउंटर है आ, वो है मणप्पुरम फाइनेंस, बढ़िया ब्रेकआउट यहाँ पे आता हुआ दिख रहा है। पर अजीत आप कैसे देख रहे हैं इसे? आ, मेरे हिसाब से तो इसने एक फ्लैग बनाया और उस फ्लैग के बाद फ्लैग एंड पोल बनाया और उसके बाद जो है एक, आ, फिर से आ, ये 210 के ऊपर डिसाइसिवली निकलता हुआ नजर आ रहा है। पर तीन परसेंट की तेजी के बाद अजीत यहाँ पे क्या करना चाहिए?
जी देखिए यहाँ पे काफी ज्यादा स्ट्रेंथ है। अगर आप देखेंगे, जो कि मैं दूसरे Stocks के और इंडेक्स के लिए भी बोल रहा था, जबकि आप प्राइस में डिटरेशन के बगैर आप रेंज बाउंड मूव देखते हैं तो दैट क्लियरली शोज कि आपका स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है। तो इसी तरीके का करेक्शन, जैसे कि आपने बिल्कुल सही शेयर किया कि एक फ्लैग एंड पोल फॉर्मेशन के बाद ये ब्रेकआउट आया है और काफी डिसाइसिव लग रहा है, बिकॉज अभी तक मैं देख पा रहा हूँ जो एवरेज वॉल्यूम के पास नजदीक आप पहुँच चुके हैं ऑलमोस्ट जो 10 दिन का एवरेज वॉल्यूम है, तो प्राइस और वॉल्यूम दोनों ही कंफर्म कर रहे हैं इस ब्रेकआउट को। तो यहाँ पे स्टॉक ऑलरेडी अपने रिकॉर्ड हाइस के पास है, तो ये एक अनदर एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर है। तो हर फैक्टर यही इंडिकेट कर रहा है कि ये पॉजिटिव टोन कंटिन्यू रहेगा। और 207 मेरे हिसाब से आपका जो डे का लो है वही आपका होना चाहिए और ऊपर पे अनचार्टेड टेरिटरी है, but based on the recent consolidation और जो रेंज का जो ब्रेक हुआ है उसके हिसाब से 225 से लेकर 35 तक के जोन इसमें पॉसिबली खुल जाएँगे। तो रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल है। आप 207 के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे लॉन्ग पोजीशंस बना सकते हैं।
फेवरेबल है मणप्पुरम फाइनेंस, यहाँ पे 207 के स्टॉप लॉस के साथ आप नई पोजीशंस भी बना सकते हैं। ऊपर में 225 तक जाने का दमखम रखता है ये काउंटर पर। इस बीच देखिए, हालाँकि मार्केट का जो मूड और माहौल है इंडेक्स लेवल पे बहुत एक्साइटमेंट नहीं है, हम थोड़ा करेक्ट ही हो रहे हैं ऊपरी स्तरों से, पर कुछ एक सरकारी पॉकेट्स जो है बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं। कल भी हमने कोशिश की थी कि ये आ, कुछ काउंटर्स आपके लिए हाईलाइट करें। आज फिर से देखिए सिलेक्ट पीएससीज में आपको काफ़ी अच्छा एक्शन दिखेगा। आ, एक बार आरईसी पे सोनी आपसे राय चाहिए, आ, क्योंकि कल भी हमने इस पे चर्चा की थी कि पीएफसी आरईसी कैसे प्लेस्ड हैं। आज फिर से वो मोमेंटम कंटिन्यू कर रहे हैं, पर आ, सोनी मार्केट के मूड को देखते हुए इस तेजी में कितना पार्टिसिपेट करें और इस ब्रेकआउट को किस तरीके से देखें?
सृष्टि जी, यहाँ पे जो आरईसी पीएफसी का मूवमेंट है वो you know independent है ऑफ how market moves. वो अपने ट्रेजेक्टरी अपने जोन में चलते हैं। इनफैक्ट आज भी हम देखेंगे तो वो ब्रेकआउट अप ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है। सो स्टॉप लॉस ट्रेल कर दीजिए, ऑलरेडी अगर कोई लेके रखे हैं तो यहाँ पे 610 आरईसी में स्टॉप लॉस ट्रेल कीजिए, एक बार 640 के रेंज को टेस्ट कर सकता है।
ठीक है, ये आपके लिए व्यू आरईसी और पीएफसी के शेयर पर। एक शेयर जिस पर आपसे व्यू चाहेंगे अजीत, वो है जीएमडीसी का। जरा इसका चार्ट जरा चेक कीजिए, कैसा लग रहा है आपको शेयर ये और क्या इसमें लॉन्ग इनिशिएट करना चाहिए?
देखिए, जीएमडीसी हमने अपने क्लाइंट्स को भी रिकमेंड कर रखा है, ये मेरा एक डिस्क्लोजर पहले, बिकॉज काफी लंबे को बेसिकली हमने अभी एंड किया है इसमें, और प्राइस एक्शन वॉल्यूम जैसे कि जो सबसे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स होते हैं वो दोनों पे ही एक खड़ा है। एक ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट है डेली चार्ट पे, तो सारे ही फैक्टर्स इंडिकेट कर रहे हैं कि जो कंसोलिडेशन या करेक्शन बेसिकली ऑलमोस्ट पिछले करीब पाँच महीने से चल रहा था वो अब एंड हो चुका है, और नियर टर्म पे करीब 460 से लेकर 470 तक के लेवल्स पॉसिबली यहाँ पे आपको देख सकते हैं। तो यहाँ पे 405 के स्टॉप लॉस के साथ आप लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं चार सौ पैंसठ से लेकर 480 तक के लिए।
ठीक है, चार सौ पैंसठ से लेके 480 बड़े टारगेट थे जीएमडीसी के लिए। अंशुल जी, एक बार जरा ना आपसे मारुति पर व्यू चाहिए। कल को और आज को अगर जोड़ लें 10 परसेंट ये शेयर चल गया है। थोड़ा सा दो जो शॉर्ट टर्म वाले जो ट्रेडर हैं थोड़े थोड़े प्रॉफिट चेकिंग कर लें क्या इसमें?
अभिषेक, ये मारुति में क्लियरली शॉर्ट्स ट्रैप्ड है, 20 डे मूविंग एवरेज डाउनवर्ड ट्रेंडिंग था, 8-10 दिन उसके नीचे कंसोलिडेट किया, लगभग शॉर्ट की परफेक्ट पैटर्न थी और ब्रेकडाउन था, तो शॉर्ट्स ट्रैप्ड है और उन्हीं की शॉर्ट कवरिंग है जो दो दिन में इतनी तेज मूव आई है। और उसके बाद अब स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट आ गया है पूरे प्रोसेस में।
तेरह हजार चौसठ का, तो जिसका टारगेट बन रहा है समवेयर अराउंड तेरह हजार सात सौ पचास से चौदह हजार। तो इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए, स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए। आज का लो इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो जाएगा बारह नौ सौ, इसके नीचे स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करते हैं तो तेरह सात सौ पचास और चौदह हजार, ये दो टारगेट आराम से मिल जाएंगे।
ठीक है, चौदह हज़ार तक के भी टारगेट के लिए आप मारुति सुजुकी में तैयार रही है। चार सौ चालीस रुपये आज ये चल गया, कल हमने देखा था कि आठ सौ रुपये चला था, आठ चार बारह, साढ़े बारह सौ रुपये दो दिन में मारुति ने कमा के आपको दे दिए। क्या कमाल की तेजी है मारुति में। एक शेयर इस पर आपसे व्यू चाहेंगे सोनी है सीएससी का। सीएससी कैसा लग रहा है आपको और दो सौ रुपये का लेवल कब तक आ जाएगा?
अभिषेक जी, सीएससी में जो सपोर्ट के ऊपर ब्रेकआउट दिया है अराउंड 171, 170, वो इंपॉर्टेंट रेंज है। सो स्टॉप लॉस वहां पे ट्रेल कर दीजिए, होल्ड कीजिए। एक बार थोड़ा सा रेजिस्टेंस टुवर्ड्स 190 फेस हो रहा है, 190 को क्रॉस करते ही आपको वो 200 के लेवल्स नजर आ सकते हैं। सो अभी के लिए स्टॉप लॉस ट्रेल करके 170 पे होल्ड कर सकते हैं।
बीस पॉइंट की गिरावट के साथ अभी भी Nifty ट्रेड कर रहा है और 24,400 के ऊपर है। इस तरह से बाजार से आप काफ़ी त्रस्त हो जाएंगे, काफ़ी आपको मुश्किल भी होगी। ये तो तब है जब एच डी एफ सी और रिलायंस आज हल्के हल्के लाल निशान में है, दोनों के दोनों। तो आप थोड़ा सा सब्र रखिएगा। ये जो डिप की बात हो रही है, डिप अभी तक आया नहीं, आया आएगा तो पता लग ही जाएगा आपको खुद। 300-400 पॉइंट कम से कम Nifty पे चाहिए और बैंक Nifty पे कम से कम 1000 पॉइंट, क्योंकि इसका जो 20 दिन का एवरेज है ना बैंक Nifty का, वो इक्यावन हज़ार सात सौ के आसपास बनता है, तो वो अभी तक नहीं आया। और ये दो पाँच रुपये की गिरावट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता सर बाज़ार में, एच डी एफ सी के दो पाँच रुपये की गिरावट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, जरा एडवांस डिक्लाइन की रेशो भी दिखा दूँ लगे हाथ। ये ना सारे वाइटल्स हैं, आप ज़रूर चेक करा करो, रोज़ ही चेक कर लिया करो बिना पूछे किसी से। आज शॉर्ट्स की संख्या ज़्यादा है, आप अपनी स्क्रीन पे देखेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी बाज़ार के अंदर कोई वैसी ब्रॉडर मार्केट में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप बी एस ई चेक करो और एन एस ई चेक करो, आपको ये दोनों नंबर्स दिखेंगे ऊपर। देखिए ऐसे एफ एंड ओ वाले हिस्से में आते हो वहाँ पर आपको थोड़ा डाइवर्जेंस दिखेगा, अलग से दिखेगा ये पॉइंट। इसका मतलब है कि बड़े शेयरों के अंदर पार्टिसिपेशन नहीं हो रहा, बट ओवरऑल मार्केट ख़राब नहीं है। इसलिए आप मिड कैप का इंडेक्स देखोगे वो अभी भी हरे निशान में है, उसके अंदर किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जिन्हें से भी जानेंगे कि एम एंड एम के अंदर जो गिरावट आ रही है इसके पीछे क्या रिपोर्ट है, क्या कहना है। लेकिन एक शेयर मेरे को जरा सोनी पटनायक से एक, आ, पूछना है। मैं अंशुल से इसलिए नहीं पूछ रहा क्योंकि अंशुल जी ने वो एक्चुअली हमारे साथ ही उस पर अपनी हामी भरी हुई है, तो बायसनेस ना बढ़ जाए, मैं बार बार अंशुल जी से पूछूं, इसलिए मैं एक थर्ड पार्टी के पास जा रहा हूँ, सोनी पटनायक के पास। सोनी पटनायक को अपनी स्क्रीन भी दिखाता हूँ। सोनी जी, एक शेयर मैंने ढूंढ के रखा है, चार दिन हो गए, पाँच दिन हो गए, मैम ऐसे के ऐसे बैठे हुए हैं, सिर्फ उसको देख रहे हैं।
और भगवान से प्रार्थना करें, हे भगवान वो शेयर चला दो। उस शेयर का नाम है धानी सर्विसेज। एक बार जरा स्क्रीन पे दिखाओ तो जो मैंने चार्ट डाला हुआ है। हालांकि ये चार्ट वीकली है, मैं समझ सकता हूँ इसमें धैर्य आपको ज़्यादा चाहिए होगा। मैम आप खुद देख लीजिए, आप भी ड्रॉ करेंगे तो शायद आप कुछ कुछ ऐसा ही ड्रॉ करेंगे जैसे मैंने ड्रॉ किया हुआ है। आप देखेंगे कि स्ट्रॉन्ग बेस इसके पास बना हुआ है, बढ़िया राउंडिंग बॉटम भी है, 50 दिन के एवरेज का ब्रेकआउट है, 200 दिनों के एवरेज को चेस करना है जो कि 91 पे है। ये पूरा प्लेग्राउंड खाली है जहाँ पे इसको कवर करना है, एथिकली टेक्निकल्स में इसको ये बात बोली जाती है। तो ये पूरे प्लेग्राउंड में से कम से कम 50% प्लेग्राउंड भी है तो कम से कम 10 रुपये मिल जाएंगे। चल नहीं रहा मैडम ये शेयर, करें क्या फिर, बैठे रहें या फिर इतनी तपस्या ना करें, छोड़ के बाहर आ जाएं?
डिम्पी जी, यहाँ पे मुझे लगता है कि वीकली बेसिस पे 60 का एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है वीकली चार्ट्स पे, तो जब तक वो 60 को ब्रेक नहीं करेगा तब थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा। बहुत ज्यादा इसका एक रेंज कंसोलिडेशन है, सो इम्पोर्टेंट है कि 60 को ब्रेक करने पर ही आपको एक फर्दर अपसाइड नजर आ सकता है टुवर्ड 66 के रेंज तक। सो थोड़ा सा यहाँ पे डाइसी है एंड, uh, होल्ड कर सकते हैं, बट बहुत ज्यादा यहाँ पे, uh, you know downside के स्टॉप लॉस के साथ होल्ड मत कीजिए। 53.8 वही स्टॉप लॉस वही सपोर्ट के साथ अगर किसको होल्ड करना है तो होल्ड कर सकते हैं, बट अगर ब्रेक करता है तो पोजीशन से एग्जिट कर जाना यहाँ पे वाइस है। रेजिस्टेंस है 60, उसके ऊपर क्रॉस करना काफी इंपॉर्टेंट है कोई भी फर्दर अपसाइड के लिए।
मैं इसको छोड़ देता हूँ और एम एंड एम के शेयर्स पे चला जाता हूँ। एम एंड एम के अंदर क्यों गिरावट आ रही है, एक्सिस कैपिटल की रिपोर्ट क्या कह रही है, जिन्हें नागर हमको बताने के लिए आ गए हैं। जिन्हें जी बताइए।
जी, तो एक्सिस कैपिटल का नोट है एम एन एम पर और एम एन एम कंपनी ने जो है एक अपने एक्सयूवी 700 मॉडल पर है, उस पर प्राइस कट किया है और ये प्राइस कट करीब करीब 2 लाख रुपए का किया है। अभी जो प्राइस कट एक एक्सिस कैपिटल का मानना है बहुत ही नेगेटिव है कंपनी के लिए और ये जो प्राइस कट कंपनी ने किया इसके पीछे दो कारण है। पहला है कि जो वीक रिटेल डिमांड है मार्केट में उसके कारण ये प्राइस कट हुआ है और उसी के साथ जो कंपनी के पीयर्स है उन्होंने भी कई प्राइस कट लिए हैं जिसके कारण एम एन एम ने भी ये प्राइस कट का मूव दिया है। ऑल्सो अगर एक्सिस कैपिटल ने इसका एबिटा लॉस देखे इम्पैक्ट कंपनी पर क्या आएगा तो वो करीब करीब निकल के आ रहा है 30 से 35 करोड़ पर महीना और अगर एनुअल बेसिस पे देखें तो ये निकल कर आ रहा है थ्री, तीन सौ साठ से 400 करोड़ के एबिटा इम्पैक्ट के ऊपर, जो कि कंपनी का करीब करीब 2 से 3% एबिटा है। इसी के चलते आज अगर हम एम एन एम का फॉल देखें तो करीब करीब सुबह 6% का फॉल इसमें देख-, देखने मिला है।
जिन्हें बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच ये सारी की सारी डिटेल बताने के लिए। ऑलरेडी सृष्टि ने भी आपको काफ़ी हद तक गाइड किया है कि जो एक्स यू वी 700 के रेट घटाए गए हैं, रेट घटाना जुर्म नहीं है इस देश में, रेट घटा सकते हो, लेकिन अगर आप इंडस्ट्री के पैमाने से थोड़ा भी ज़्यादा ऊपर नीचे करोगे तो फिर उसका रिएक्शन कम से कम मार्केट पे आपको सेम डे मिलेगा। बाद में ग्राउंड पे गाड़ियाँ बिके, कम बिके, ज़्यादा बिके, वो एक अलग हो सकता है, लेकिन मार्केट पे रिएक्शन सेम डे आएगा। और जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है 5% का, क्योंकि ये बताया जा रहा है कि ये औसत से थोड़ा ज़्यादा गिराया गया है।
और इसके आने वाले दिनों में नंबर्स पे असर आएगा। एक और चीज़ समझता हूँ मैं मैं ज़्यादा ऑटो कवर नहीं करता, सृष्टि के बाद ज़्यादा ज्ञान है इसके रिगार्डिंग, लेकिन फिर भी मैं अपना निजी एक्सपीरियंस बताता हूँ। एम एन एम की कुछ फ्लैगशिप गाड़ियाँ बहुत अच्छी हैं, उसमें एक्स यू वी सेवन हंड्रेड का टिपिकली पीयर मार्केट के अंदर मिलता नहीं है जल्दी जल्दी, रेट के हिसाब से भी और कैलकुलेशंस के हिसाब से भी। इसकी अच्छी गाड़ी है और ये काफ़ी अच्छे से भी है और मेरे को जहाँ तक समझ है ये शायद आ, बुकिंग पे भी है, मतलब ये आपको बाद में मिलती है, वेटिंग पे चल रही है ये। सृष्टि में ठीक बोल रहा हूँ इसकी गाड़ी ये वेटिंग पे भी है क्या एक्स यू वी फाइव हंड्रेड?
जी जी बिल्कुल डिम्पी, ना ही सिर्फ फाइव हंड्रेड बल्कि थार के आप वेटिंग देख लीजिए, स्कॉर्पियो की वेटिंग देख लीजिए, अभी भी कई महीनों की वेटिंग जो है वो इन सभी गाड़ियों पे फिलहाल देखने को मिल रही है। पर X U V seven double O Dimpy काफ़ी फ्लैगशिप मॉडल है, इसकी वेटिंग डेढ़ डेढ़ दो दो साल तक गई है और ख़ास तौर से लग्जरी की जो डिमांड थी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। अभी डिम्पी दो चीज़ें हो रही हैं, ना ही सिर्फ कंपनीज जो हैं प्राइस कट कर रही हैं, दूसरी बात ये भी है कि इन्वेंट्री लेवल्स सभी कार कंपनीज के बहुत ज़्यादा ऊपर हैं, क्योंकि अब हम देखेंगे एक दो महीने में दिवाली सीजन आएगा, कंपनी सोचेंगी कि जो नए मॉडल्स हैं उनको लेकर आएं, तो उससे पहले कुछ इन्वेंट्री खाली करने का भी कंपनी का कुछ प्लान होगा, क्योंकि आप देखिए कल टाटा मोटर्स की तरफ से भी कुछ प्राइस कट की अनाउंसमेंट्स आई थी। एम एन एम की जो प्राइस कट की अनाउंसमेंट से ज़्यादा रिएक्शन इसलिए है क्योंकि इन्होंने अपनी फ्लैगशिप मॉडल का प्राइस कट किया है और बाकियों के कंपैरिजन में ज़्यादा प्राइस कट किया है। तो कुछ चीज़ें तो ज़रूर है जिसको लेकर इन्वेस्टर्स थोड़े से निराश भी हैं और थोड़े से कंसर्न भी हैं, और ब्रोकरेजेस का भी ऐसा ही मानना है। और आप देखिए स्टॉक में भी गिरावट रुकने का नाम नहीं ले रही है।
इंटरेस्टिंग है। और देखिए जिनकी वेटिंग साल की है अगर उन्हीं गाड़ियों के दाम कम हो रहे हैं तो क्या वेटिंग बढ़ेगी कि घटेगी, आप खुद समझदार हैं समझने के लिए। तो इन्वेंट्री भी निकल जाएगी इसी बहाने से और इसकी जो एक जैसे कहते हैं ना फ्लेवर है वो भी बना रहेगा। और आप इसी से अंदाज़ा लगाइए कि टाटास ने भी अपने आ, कुछ एस यू वीज़ के दामों को घटाए हैं, उसमें हैरियर का नाम भी सामने आ रहा है और वो भी बहुत ही शानदार गाड़ी है और इसका पीयर है, इसका कॉम्पिटिटर है एक्स यू वी फाइव हंड्रेड का मार्केट के अंदर। हालांकि मैं फिर से बता रहा हूँ तो मेरे पास ज़्यादा ऑटो की नॉलेज नहीं है, लेकिन फिर भी जो मेरे को पता करना था वो मैंने सृष्टि से ऑलरेडी पता कर लिया। खैर एक दो चीज़ मेरे को और नोटिस करवानी, पचास पॉइंट की गिरावट के साथ अभी Nifty आ चुका है चार सौ के नीचे, चौबीस चार सौ टूटना को मेरे लिए कोई बड़ा इंटरेस्टिंग बात नहीं है। मेरे को कम से कम चौबीस हज़ार का लेवल दिख जाए, मेरे लिए तीन सौ अट्ठासी पॉइंट अभी भी बाज़ार महंगा है एंट्री करने के लिए, तो तीन सौ अट्ठासी पॉइंट मेरे को और नीचे चाहिए। एक चीज़ मैं आपको और नोटिस कराना चाहता था, आ, आ, यस, आ, अगर आप वैसे स्पेसिफिक होकर देख रहे हैं ना मार्केट के अंदर तो आपको बहुत ही सिलेक्शन के साथ काम करना होगा, ठीक। तो आप वो सिलेक्टिव रहिएगा। अंशुल जैन, जब मैं ऑटो की चर्चा कर रहा था ना, एक शेयर मेरी नज़र में आया, मैं वो भूल ना जाऊं, मैंने लिख लिया वो, वो है जमुना ऑटो। ये शेयर के अंदर अभी सडन स्पाइक आया थोड़ी देर पहले ही, एक बार ज़रा दिखाना, जमुना ऑटो का शेयर दिखाइए अंशुल जी को। ये सडन स्पाइक के साथ डेढ़ दो परसेंट ऊपर आया, ज़रा देख के बताओगे आप?
सर स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर के साथ स्टार्ट करूंगा। जमुना ऑटो अभी सुबह हमने अपने क्लाइंट्स को बाई दिया है एक सौ पचास रुपए के टारगेट के साथ एक सौ सत्ताईस रुपए में। उसकी वजह यह है कि स्टॉक में एक दो तीन पांच ऑलमोस्ट पांच टाइट क्लोजेस हैं वीकली चार्ट पे और अब यहाँ से ब्रेकआउट दे रहा है। इनिशियल वॉल्यूम आया है इसलिए हमने प्रीएम्प्टिव ब्रेकआउट दिया है। एक सौ पचास रुपए का हम टारगेट दे रहे हैं, जो प्रोबेबली एक से डेढ़ हफ्ते में हो जाना चाहिए। और ओवरऑल 84 वीक्स का ब्रेकआउट जो था उसको इसने बहुत स्लो ग्राइंडिंग डाउन मूव के साथ चार महीने लगा के रिटेस्ट किया है और अब चलना स्टार्ट किया है। तो यहाँ से तीन चार महीने की रैली यहाँ पे स्टॉक में रह सकती है। बेयर मिनिमम डेढ़ सौ का टारगेट है। ओवरऑल जो पैटर्न है उसका स्ट्रक्चर ब्रेकआउट का टारगेट एक सौ पंचानवे रुपए है।
जमुना ऑटो आपने स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी दे दिया आपने अपने क्लाइंट्स। सर आप पहले कैसे जान लेते हो ये शेयर चलने वाला है? ये थोड़ा विद्या हमें भी सिखाइए। आपने सुबह अपने क्लाइंट्स को दे दिया, चल तो अभी रहा है, ये पौने दो परसेंट अभी ऊपर हुआ है ये, और देखते देखते थोड़ा हमें भी ज्ञान दीजिए इसका। अंशुल जी कब ले रहे हो आप हमारी क्लास?
<laughs> क्यों मजे ले रहे हैं सर?
नहीं नहीं अरे मजे के हम तो पूछ रहे हैं आपसे सर, हम मजे का ले रहे हैं। सोनी पटनायक आप क्लास अटेंड करना चाहते हैं अंशुल जैन की? बॉम्बे आ रहे हैं वैसे बाय the way ये बजट पे।
जी definitely, any any chance of learning definitely काफी कुछ सीखने को मिलता है।
देख लो आपके दो स्टूडेंट हो गए, एक मैं स्टूडेंट हो गया और एक, एक सोनी जैसी ब्रिलियंट स्टूडेंट भी आपकी होगी। चलो हम तो एवरेज स्टूडेंट है, सोनी जैसी ब्रिलियंट स्टूडेंट भी है। अजीत सर आप भी लोगे क्लास अंशुल जी से? ये ब्रेकआउट बहुत बढ़िया ढूंढते हैं, देखो ढाई परसेंट हो गया शेयर। अब मैं बोलता रहूंगा तो चार परसेंट भी हो जाएगा शेयर। आप लोगे क्लास सर?
देखिए डिम्पी, बिल्कुल डेली कुछ ना कुछ मार्केट सिखाती है और मार्केट के साथ अगर कोई पहले ही बता दे कि कैसे होने वाला है या पहले ही कुछ इंडिकेशन मिल जाए तो उससे तो बेटर कुछ है ही नहीं।
हम्म
तो क्योंकि मैं तो मार्केट को मतलब फॉलो करता हूँ।
देख लीजिए सर, तीन स्टूडेंट हो गए, देख लीजिए तीन स्टूडेंट हो गए, शेयर रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, पौने तीन परसेंट हो गया ऊपर। अच्छा ऐसा है कि आपको कहीं गलत फहमी होना कि इसको हम चला रहे हैं, बहुत हमारे पास इतनी ताकत नहीं है। स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर, हम इतने पावरफुल नहीं है किसी शेयर को चला पाएँ। ये मैं भी चेक कर देता हूँ, दो ही मिनट लगेगा मेरे को चेक करने में, एक ही मिनट रुकिए जरा, मैं आपको बता देता हूँ। जमुना ऑटो इंडस्ट्रीज़ पाँच हज़ार करोड़ रुपए की कंपनी है, इसको मैं नहीं चला सकता, इसको अंशुल जैन भी नहीं चला सकते, इसको चलाएगा मार्केट का डाटा, मार्केट की डिमांड और सप्लाई। हम तो सिर्फ नोटिस करवा सकते हैं। पाँच हज़ार करोड़ के मार्केट कैप की कंपनी को हम नहीं हिला सकते बॉस, ठीक है ना। ये स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी हमने दे दिया है, तो ये शेयर चलता है, टाइमली आप उसको पकड़ लेंगे तो आपके काम आ जाएगा। यही मार्केट है जिस मार्केट के अंदर एवीटी नेचुरल मैंने अभी आपके सामने देख के बताया, पाँच साढ़े पाँच परसेंट अभी भी ऊपर टंगा हुआ है, जबकि पचास पॉइंट Nifty ने खाली कर दिए। और इस बीच जमुना ऑटो भी आपके स्क्रीन पर अब तीन परसेंट ऊपर है। मैंने तो सिर्फ पूछा अंशुल जैन से और उन्होंने खुद डिस्क्लोजर दिया अपने क्लाइंट्स के बारे में बताते हुए कि देखिए भैया हमने ये काम किया हुआ है।
तो ये स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर के साथ कि शेयर्स को टाइमली पकड़ लोगे तो आपका काम बन जाएगा, इंट्राडे भी काम बन सकता है, जरूरी नहीं है इस डल मार्केट के अंदर इंट्राडे शेयर नहीं पकड़े जा सकते। ये आपकी स्क्रीन पर है। ये बात मैंने आपके सामने बोली भी थी कि मैं अगर बोलता रहूँगा ये शेयर चलता रहेगा और साढ़े तीन परसेंट आपकी स्क्रीन पर खड़ा है। ये प्री ओपन के सेटलमेंट आ रहा है, दोनों में लिस्टिंग गेन आ रहा है थर्टी थर्टी परसेंट का, तीस परसेंट का लिस्टिंग गेन है बॉस हफ्ते भर में, बंसल वायर्स में और एमक्योर फार्मा में ये लिस्टिंग गेन है। उसके बाद की तस्वीर जब ये लिस्ट हो जाएंगे, यानी कि दस बजे के बाद जब इनकी रिंग सेरेमनी कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद फिर और भी आपके सामने रखेंगे बात। फिलहाल ये इसका बड़ा बेनिफिट आपके पास आ रहा है। अब एक काम करते हैं, नीलेश जैन के पास भी चलते हैं और उनके पास एक ऑप्शंस का ट्रेड भी है, जरा उनसे पता कर लेते हैं। नीलेश जी नमस्ते, बताइए आज का ऑप्शंस का ट्रेड। स्टिंग फायर कीजिए बॉस, आपके वेट कर रहे हैं, कीजिए स्टिंग फायर। नीलेश जी नमस्ते, बताइए सर।
खरीदारी का स्टॉक रडार पे आया है वो है आईजीएल इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड। लगातार इस पर्टिकुलर काउंटर में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिली है, एक high top and high bottom formation यहाँ देखने को मिल रही है और स्टॉक अपने 52 वीक हाई पर भी पहुंच चुका है। तो इसके चलते यहाँ पे कॉल ऑप्शन 540 का लेने की सलाह होगी। 13.5 13 से 14 रुपए के बीच में फिलहाल ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस है इसका, लॉट साइज इसका थोड़ा बड़ा है, स्टॉप लॉस इसलिए इसका यहाँ पे ग्यारह रुपए का रखना है। 1375 का इसका लॉट है, ग्यारह रुपए का स्टॉप लॉस रखना है। पहला टारगेट 19 का होगा, दूसरा टारगेट 21 का होगा। एंड रिस्क एंड रिवॉर्ड थोड़े से अट्रैक्टिव है, यहाँ पर 4100 के आसपास का रिस्क है, नाइन थाउजेंड तक के रिवॉर्ड यहाँ पे बनते हुए नजर आ सकते हैं अगर दोनों टारगेट हिट होते हैं तो। इसीलिए आईजीएल में एक छोटे से स्टॉप लॉस से इस पर्टिकुलर ट्रेड को लेके चल सकते हैं।
ओके ठीक है नीलेश भाई, अभी ना मैं अब खबर भी आपको दिखाता हूँ जो इसी कंपनी से जुड़ी हुई है। हमारे एक रिपोर्टर ने बहुत ही बेहतरीन खबर निकाली है। एक्चुअली में वो डबल टैक्सेशन को लेकर है। भाई पाँच परसेंट आप जीएसटी लगाते हो गैस पे, उसके बाद जब इसकी ब्लेंड करते हो तो आप बारह तेरह परसेंट और जीएसटी एक्साइज ड्यूटी में डाल देते हो, तो कुल मिला के सत्रह परसेंट इफेक्टिव टैक्सेशन चला जाता है। तो उनका कहना है कि जब भी गैस पे ऑलरेडी टैक्सेशन है तो डबल टैक्सेशन आप क्यों कर रहे हो, तो आप टैक्सेशन में रिलीफ दो। अगर ये रिलीफ मान लेते हैं वित्त मंत्रालय, जो कि पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ने उनको दिया है कि भाई इसमें थोड़ा सोचो और हमारी ड्यूटीज़ को रैशनल कर दो, डबल टैक्सेशन में हमको मत डालो, अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो आप ये समझ लीजिएगा ये जो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन वाली कंपनीज है ना, इनके लिए बहुत बढ़िया होगा। ये बिना कुछ किए दस परसेंट का सीधा सीधा इजाफा इनके बुक्स में आ जाएगा और आप दस परसेंट अबीटा मार्जिन्स और दस परसेंट मतलब प्रोडक्शन मार्जिन्स पे भी आप कहीं पे भी जोड़ लो, आप देखोगे बहुत बढ़िया शेयर चलेंगे। इसलिए मैं ये खबर भी आपको सात सौ हाथों हाथ ही बता रहा हूँ और नीलेश जैन ने इसको ट्रेड में कन्वर्ट करके दिया है। पाँच चालीस की जो कॉल है आपको लेनी है और इसमें इक्कीस से बाईस रुपये तक का टारगेट है, ग्यारह रुपये का स्टॉप लॉस है, चौदह रुपये में मिल जाएगी। ये हमारी बजट की स्टोरी, नीलेश जैन का ट्रेड एकदम से कोरिलेट, एकदम से मैच कर रहा है। एक काम करें, एक
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और अब जानते हैं बजट से जुड़ी पिक हमारे इस खास सेगमेंट बजट ब्लॉकबस्टर में। और आज की ब्लॉकबस्टर पिक बताने के लिए हमारे साथ अभिषेक जैन जुड़ चुके हैं। अभिषेक, वेरी गुड मॉर्निंग, बताइए कौन सी है आपकी बजट से related pick?
Good morning ma'am, thank you for inviting me. तो जो स्टॉक हम बात कर रहे हैं वो शीला फोम्स लिमिटेड है। वो आफ्टर मर्जर विद कर्लॉन आज इंडिया के सबसे बड़े मैट्रेस और फोम प्रोडक्ट प्लेयर्स हो गए हैं। राइट नाउ जो बजट के लिए इनके लिए अपार्ट फ्रॉम द कंपनी के लिए जो ट्रिगर है, बजट के लिए जो सबसे बड़ा ट्रिगर रहेगा वो दो चीजों में रहेगा। एक तो इंडियन रेलवे का जो वंदे भारत ट्रेन है जिसके लिए चालीस हजार करोड़ का अलोकेशन गवर्नमेंट ने बोला है, और इसमें क्या है कि they have they are the player जिन्होंने फायर रिटार्डेंट फोम बनाया है, और उससे जो है वो एक बी टू बी साइड में कंपनी के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी रहेगी, बिकॉज इसका बहुत बड़ा डिमांड कैटलिस्ट होगा। आप देखेंगे अभी जो थ्री टियर वगैरह में अभी तक जो वंदे भारत है वो अब नॉर्मल स्लीपिंग में भी आ रही है, और वो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी रहेगी ये कंपनी के लिए। ये फायर रिटार्डेंट फॉर्म जो है एक बहुत बड़ा डिमांड कैटलिस्ट रहेगा। इसके अलावा पीएम आवास योजना का भी इसको बेनिफिट मिलेगा, बट इसका भी थोड़ा सा लैग इम्पैक्ट आएगा। बट ये दो रीजंस के कारण मुझे लगता है कि ये शीला फोम्स के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है। कंपनी का अभी जो नया प्लांट है राइट नाउ जो लोअर एंड सेगमेंट्स के लिए करेगा वो भी अभी जबलपुर में स्टार्ट हो गया है, और एक बहुत बड़ा कंपनी को मेरे को लगता है ये एक कंपनी को मेरे को लगता है शॉर्ट टर्म में 1200 तक के टारगेट और लॉन्ग टर्म में 2100 से 2200 रुपए तक के टारगेट्स देखे जा सकते हैं।
ठीक है, तो ये शीला फोम स्लीपवेल के नाम से आप इनके प्रोडक्ट देखते होंगे, ये वही कंपनी है और 1024 का भाव फिलहाल है, लेकिन 15 से 20 परसेंट की तेजी के लिए आप तैयार रहिए। लक्ष्य है बारह सौ रुपये का और एक से दो महीने की अवधि में ये टारगेट्स अचीव हो जाने की उम्मीद है। अभिषेक जैन की तरफ से एक बढ़िया ये बजट ब्लॉकबस्टर स्टॉक। सामने आपकी स्क्रीन पर दो कंपनियों की आज बाजार में उतरने की तैयारी, डेब्यू हो गया है। आप देखिए बंसल वायर की और एमक्योर फार्मा की ये लिस्टिंग की तस्वीरें आपके सामने है। और दोनों कंपनीज के आईपीओ की बात करें तो रिस्पांस बहुत अच्छा मिला था, रिस्पांस अच्छा मिला और उस रिस्पांस के आप बात देखिए कि लिस्टिंग भी ऑलमोस्ट बराबरी का मामला दिख रहा है इन दोनों ही कंपनीज में।
Many, many congratulations to Emcure and the whole team. And now we'll be having the cake cutting ceremony in a minute's time. So I request the dignitaries to please be on stage.
बंसल वायर ये स्पेशलाइज्ड वायर वाली ये कंपनी है,
Hearty, hearty congratulations for this milestone.
गाजियाबाद में, हरियाणा में इनके कुछ प्लांट्स हैं। एमक्योर फार्मा की बात करें तो आप नमिता थापर को जानते होंगे, उनसे आप परिचित होंगे, शार्क टैंक के मंच पर आप उनको देख चुके हैं। तो नमिता थापर बैक जे कंपनी है, करीब करीब 1800 करोड़ रुपए के आसपास का इशू साइज था एमक्योर फार्मा का, और बंसल वायर का जो इशू साइज था वो था 750 करोड़ रुपए के आसपास का, पूरा का पूरा फ्रेश इशू था। और हमने जब इस पर चर्चा की थी बंसल वायर पर, एमक्योर फार्मा पर अपने खास सेगमेंट आईपीओ कॉर्नर में, तो आपको लिस्टिंग के लिए भी और लंबी अवधि के लिए दोनों के दोनों कंपनीज में पैसे लगाने की सलाह दी गई थी। और जिस तरह के सब्सक्रिप्शन आए उसके हिसाब से बढ़िया लिस्टिंग हम देख रहे हैं दोनों कंपनीज की तरफ से। सौ रुपए के एडिशन हो गए हैं बंसल वायर के शेयर जिनको अलॉट हुए होंगे, उनतालीस परसेंट आपको ऊपर ये शेयर देखिएगा। एमक्योर फार्मा देखिए चौंतीस परसेंट ऊपर तेरह सौ बावन रुपए पर फिलहाल ये शेयर कारोबार करता हुआ दिख रहा है। तो फार्मा स्पेस में एक कंपनी और केबल और वायर वाले में स्पेशलाइज्ड एक कंपनी है ये बंसल वायर, ये अपना आईपीओ लेकर आए हैं और आज से ये शेयर आपके लिए ट्रेड के लिए सेकेंडरी मार्केट में उपलब्ध हो गए हैं। बेहतरीन लिस्टिंग, 35 परसेंट ऊपर एमक्योर फार्मा, बंसल वायर उनतालीस परसेंट। बेहतरीन इसलिए क्योंकि देखिए टोटल मिला जुला के आजकल हफ्ते दिन का समय लगता है जब आप सब्सक्राइब करते हैं कंपनीज को, आपको अलॉटमेंट होता है, उसके बाद कंपनीज की लिस्टिंग होती है और हफ्ते दिन में अगर आपके पैसों पर 35 परसेंट बढ़ के मिल जाए लिस्टिंग गेन अगर, तो उससे बेहतर क्या होगा। लेकिन आप चाहें तो इनमें बने भी रह सकते हैं, ये सलाह भी आपको दी गई थी। इन दोनों कंपनीज में आप होल्ड कीजिए, प्रॉफिट टेकिंग की जल्दबाजी नहीं करनी है, बढ़िया कंपनीज हैं और आपको और आगे यहाँ पर ग्रोथ के बढ़िया मौके आपको मिलते हुए दिखाई देंगे बंसल वायर में भी और एमक्योर फार्मा में भी। बंसल वायर पर थोड़ा सा एक डेट वाला टेंशन था, तो डेट का भुगतान करने के लिए ही कंपनी ने पैसे रेज किए हैं। और एमक्योर फार्मा की बात करें तो ये ग्लोबल कंपनी एक तरह से है, भारत के अलावा यूरोप में, कनाडा में अच्छी इनकी प्रेजेंस है और ये खर्च भी बढ़ा रहे हैं आर एन डी वगैरह पे, वो अच्छे से ये खर्च कर रहे हैं कंपनी और ये भी अपना 600 करोड़ रुपए इसमें अपना ये डेट रीपे करने पर इस्तेमाल करेगी। तो दोनों कंपनीज पर आपके लिए ये लिस्टिंग के प्राइसेस और आपके लिए ये सलाह भी।